आशे। कण कण में हरी, क्षण क्षण में हरी, मुस्कानों में आंसुअन में हरी। मन की आंखें तूने खोली तो ही दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। नियति भेद नहीं करती, जो लेती है वो देती है, जो बोएगा वो काटेगा, ये जग कर्मों की खेती है। नियति भेद नहीं करती, जो लेती है वो देती है, जो बोएगा वो काटेगा, ये जग कर्मों की खेती है। यदि कर्म तेरे पावन है सभी, डूबेगी नहीं तेरी नाव कभी। तेरी बाह पकड़ने को वो भेस बदल के आएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। नेकी व्यर्थ नहीं जाती, हरि लेखा जोखा रखते हैं। औरों को फूल दिए जिसने, उसके भी हाथ महकते हैं। नेकी व्यर्थ नहीं जाती, हरि लेखा जोखा रखते हैं। औरों को फूल दिए जिसने, उसके भी हाथ महकते हैं। कोई दीप मिले तो बाती बन, तू भी तो किसी का साथी बन। मन को मान सरोवर कर ले तो ही मोती पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा।
कान लगा के बातें सुन ले सूखे हुए दरख्तों की। लेता है भगवान परीक्षा सबसे प्यारे भक्तों की। एक प्रश्न है गहरा जिसकी हरि को थाह लगानी है। तेरी श्रद्धा सोना है या बस सोने का पानी है। जो फूल धरे हर डाली पर, विश्वास तो रख उस माली पर। तेरे भाग में पत्थर है तो पत्थर भी खिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा।
Hello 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 hello.
Good morning जी, गुड मॉर्निंग। की हाल चाल? वधिया एकदम। चलो हैप्पी लोहड़ी जी, हैप्पी लोहड़ी। लाओ मूंगफली और कुछ लाओ फिर, ऐसे लोहड़ी लोहड़ी तो बोल दिया आपने, रेबड़ी। ये सोचने में तो काम चल जाता है ना, ये सोचना ही है। <laughs> मेरे को एक बात ध्यान आ गई, हम किसी दिन एक मतलब हम किसी दिन एक दूसरे को ये सोच कर खो देंगे कि वो मुझे याद नहीं करता तो मैं क्यों करूं। तो ये सोचना नहीं होता, घर से रेवड़ियां मूंगफलियां लानी होती हैं सर के लिए। हैं क्या लोहड़ी तो आ जाए नालायक, तेरह तारीख आ जाए, नहीं चौदह को तो मकर संक्रांति होती है। अरे कैलेंडर छोड़ो तुम, तुम मूंगफली लाओ इधर। चलो बैठो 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 बैठो। लाइव वाले बच्चों को भी हैप्पी लोहड़ी, लोहड़ी की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को मेरी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से, हमारे पूरे परिवार की तरफ से। आप खुश रहें और तंदुरुस्त रहें और चुस्त रहें और फटाफट से सीएस बने और बहुत सारे पैसे कमाएं, ताकि आप कम से कम मेरे लिए मूंगफली लेकर आए। देखिए जी, मूंगफली के साथ रेवड़ी गुड़ कुछ तो मेरे को लगा था कि यार बच्चे शायद लेकर आएंगे, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अभिषेक, अभिषेक सुन रहे हो, देख रहे हो विनोद, ऐसे होते हैं बच्चे। चलो तुमने खिलानी है बच्चों को आज, ठीक है। ऐसा करना, नीचे से पाँच किलो मूंगफली और रेवड़ी भी, ठीक है, थोड़ी थोड़ी बच्चों को देनी है, बट गंद क्लास में नहीं मचना चाहिए। पॉप कहाँ, पॉपकॉर्न भी, पॉपकॉर्न भी आ रहे हैं, पॉपकॉर्न भी आएंगे, बिल्कुल पॉपकॉर्न भी आएंगे। एक पैकेट बड़ा पॉपकॉर्न का, रेवड़ी और मूंगफली, ठीक है, पक्का पक्का क्लास के एंड से पहले आ जानी चाहिए, ठीक है। चलो जी, एक बार लाइव वाले बच्चों को फटाफट से बोल दो क्या मेरी ऑडियो वीडियो परफेक्ट आ रही है? सर अभिषेक सर का फेस एक बार दिखा दो। अभिषेक आप सर अपना फेस नहीं दिखाते किसी को, उन्होंने बोला मेरे को नजर लग जाती है, उनकी बीवी ने मना किया है। ओ my God. चलो जी, तो एक बार पहले फटाफट से प्रार्थना कर लें, ठीक है जी, उसके बाद फिर अपनी क्लास स्टार्ट करेंगे। एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाओ। <clears throat> एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाओ जी, हाथ जोड़ लो और सबने प्रार्थना गानी है, जैसे आप स्कूल के अंदर गाते थे वैसे बन जाओ थोड़ा सा। ये नहीं शर्म कि हाय मेरी आवाज बाहर जा रही है, साथ वाला क्या सुनेगा, ठीक है, नॉर्मल जैसे आप क्लास के अंदर गाते थे वैसे आपने यहाँ प्रार्थना गानी है, ठीक है जी। चलो जी, वन टू थ्री स्टार्ट। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रस्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। चलो जी बैठो जी। जी लाइव वाले बच्चों को क्या विचार हैं जी? सर हमारे पास भी भेज देना मूंगफली, रेवड़ी और पॉपकॉर्न। बिल्कुल भेज देंगे जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर ये अभिषेक हर बार है, क्या लिखा गया, फेल होते हैं क्या हर बैच में होते हैं? <laughs> वैसे अभिषेक तुम्हें तो सीएस कर लेनी चाहिए, देखो तुम हर क्लास में बैठते हो यहीं पे, ठीक है, इतने में तो बच्चा वैसे सीएस करके रैंक ले आता है, ठीक है, तुम स्टार्ट कर दो सीएस, मैं सही बता रहा हूँ, और क्या। चलो जी आओ जी अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में कोई डाउट जी किसी को जी? हाँ जी, I think हमारी Income Tax की क्लास नंबर फोर आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तीन क्लास हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं और I think तीन क्लास के अंदर हमने बेसिक बेसिक बातें सारी कंप्लीट कर ली हैं। तो फाइनली आज हमें सेक्शन से हमें स्टार्टिंग करनी है। सेक्शन नंबर फोर सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन पूरे Income Tax का आज हमें स्टार्ट करना है और सेक्शन नंबर फोर से ही आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट जो है स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो भी आपके टैक्स रेट्स हैं, इनकम कैसे कंप्यूट करनी है, कौन से रेट एप्लीकेबल होंगे, कौन कौन से रेट किस सेक्शन में दिए होंगे, स्पेशल रेट क्या होंगे, नॉर्मल रेट क्या होंगे, ये सारी की सारी बातें आज से हमारी स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है जी। बट उससे पहले एक बार फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं जो भी हमने लास्ट क्लास में कंप्लीट किया, एक बार पहले फटाफट से रिवाइज करते हैं, then फिर हम सेक्शन नंबर फोर के ऊपर आएंगे। अब एक बात मेरे को बताओ जी, लास्ट जो हमारी बेसिक क्लास है उसके अंदर आपको मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि जो भी हम टैक्स पढ़ने जा रहे हैं तो मेनली आपका दो तरह का टैक्स हमें डिस्कस करना है। एक तो मैंने कहा था कि डायरेक्ट टैक्स होगा और दूसरा मैंने क्या कहा था इनडायरेक्ट टैक्स होगा। अब अगर बात करूंगा डायरेक्ट टैक्स की, हमारे एग्जाम में सिक्सटी मार्क्स का न्यू सिलेबस के अंदर और फोर्टी मार्क्स का gst और कस्टम जो है वो न्यू सिलेबस के अंदर और ओल्ड के अंदर फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स का है। उसके बाद मैंने कहा था कि डायरेक्ट टैक्स में आपका एक ही टैक्स हमें कवर करना है, कौन सा कवर करना है, Income Tax जो हमने स्टार्ट किया हुआ है। फिर अगर आईडीटी की बात करूंगा उसमें दो टैक्स होंगे, gst और कस्टम। अब gst approximate thirty five to thirty six marks का होगा और कस्टम जो होगा वो चार से लेकर पांच नंबर का होगा। फिर मैंने कहा था कि तीन टैक्स हमें कवर करने हैं, एक तो हमें कवर करना है Income Tax, एक हमें कवर करना है gst, एक हमें कवर करना है कस्टम। अगर मैं Income Tax की बात करूंगा तो नाम से ही क्या लग रहा है कि ऐसा टैक्स जो किस पर लगेगा, इनकम। बट एक्चुअल में हम इनकम वर्ड नहीं बोलते, क्या बोलते हैं, टोटल इनकम। अब ये टोटल इनकम वर्ड हमने क्यों बोला, ये आज वाली क्लास में क्लियर हो जाएगा। सेक्शन नंबर फोर इस बात को प्रूफ करेगा कि टोटल इनकम पर Income Tax लगता है, कभी इनकम पर नहीं लगता।
उसके बाद अगर मैं बात करूंगा जीएसटी, अब जीएसटी की फुल फॉर्म क्या निकल के आ रही है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। अरे जीएसटी किस पर लगेगा? गुड्स और सर्विसेज और बोथ, मतलब गुड्स पर भी लग सकता है, सर्विस पर भी, और दोनों पर भी जीएसटी की बातें हो सकती हैं। अगर मैं कस्टम की बात करूंगा तो कस्टम किस पर एप्लीकेबल होगा? सिर्फ गुड्स पर। अब कस्टम जो है वो सर्विस पर एप्लीकेबल नहीं होगा और उसके इंपोर्ट एक्सपोर्ट होने पर एप्लीकेबल होगा। It means अगर इंडिया में सामान बेचोगे तो कस्टम की बातें नहीं होंगी, बाहर से सामान लोगे या बाहर सामान दोगे उस केस में कस्टम की बातें होती हैं, बात ध्यान दो। फिर यहां पर मैंने कहा था कि Income Tax हो चाहे जीएसटी हो चाहे कस्टम हो, अब जो भी हमारे इंडिया में ये तीन टैक्स बने हैं इसको बनाने की पावर हमें कहीं ना कहीं से मिली है। और सबसे सुप्रीम अथॉरिटी हमारे इंडिया में कौन सी है? Constitution of India. अब अगर मैं इंडिया के संविधान की बात करूंगा, वैसे संविधान के रचयिता कौन है? Doctor B R Ambedkar. But actual में संविधान किसने बनाया है? हम लोगों ने। ये सारी बातें आपको मैंने दिखाई भी थी। बट अगर मान लो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि डॉक्टर बी आर मतलब रचयिता कौन है, तो हम नाम क्या लिख के आएंगे? Doctor B R Ambedkar. अच्छा, इफेक्ट में कब आया था? 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान इफेक्ट में आया था। हमारे संविधान की यूनिकनेस क्या है? सबसे बड़ा संविधान हमारे इंडिया का है, जिसमें टोटल मिला के आपके शेड्यूल जो निकल के आते हैं वो कितने शेड्यूल है? अगर मैं बात करता हूं टोटल मिला के 395 तो आर्टिकल है, 395 तो आर्टिकल है, और शेड्यूल कितने हैं जी? 12। शेड्यूल कितने हैं? 12। अब अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे टोटल मिला के हमारे 395 आर्टिकल निकल के आते हैं। अब इंडिया के संविधान में जब डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान लिखा, उसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, एक तो लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट, एक एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट और एक जुडिशियरी डिपार्टमेंट। अब जो हमारा लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट निकल के आता है, तो लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट का मतलब क्या होता है? लॉ को बनाने की अथॉरिटी किसको देंगे? वो लेजिस्लेटिव है। फिर जब लॉ बन जाएगा उसको एग्जीक्यूट करने की पावर किसको देंगे? एग्जीक्यूटिव। और then फिर आपका तीसरा डिपार्टमेंट कौन सा होगा? जुडिशरी। अब एक बात मेरे को बताओ, लॉ को बनाने वाली कौन कौन सी अथॉरिटी है? या तो क्या होगी पार्लियामेंट, या वो क्या होगी स्टेट असेंबली। अच्छा, पार्लियामेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट सेम होती है, दोनों के अंदर फर्क होता है? फर्क होता है, मतलब पार्लियामेंट अलग होती है और सेंट्रल गवर्नमेंट अलग होती है। पार्लियामेंट के अंदर क्या क्या आता है? लोकसभा प्लस में राज्यसभा प्लस में प्रेसिडेंट। और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर क्या आता है? आपकी कैबिनेट आती है, कैबिनेट मिनिस्ट्री की जो कैबिनेट है प्लस में प्रेसिडेंट, इन दोनों को मिलाकर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट बनती है। बस ये पर ध्यान दो। फिर यहां पर मैंने कहा था लॉ को बनाने वाली या तो पार्लियामेंट होगी या वो स्टेट असेंबली होगी। अब क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है कि पार्लियामेंट कौन से लॉ बनाएगी और स्टेट असेंबली कौन से लॉ बनाएगी। तो गवर्नमेंट ने कहा था जो भी सेंट्रल लेवल के लॉ होंगे उसको बनाने की जिम्मेदारी पार्लियामेंट के पास होगी, और जो स्टेट लेवल के लॉ होंगे उसको बनाने की जिम्मेदारी स्टेट असेंबली के पास होगी। अब सारे बच्चे एक बार बोल दो, Income Tax की बात करूंगा, Income Tax सेंट्रल लेवल का स्टेट लेवल का है? सेंट्रल। तो बनाने वाली कौन है? पार्लियामेंट। और लिस्ट नंबर कौन सी होगी? लिस्ट नंबर 1 हमारी यूनियन लिस्ट। याद करो तीन लिस्ट होती हैं, union list, state list, concurrent list. List number 1 जो, लिस्ट नंबर 1 जो हमारी यूनियन लिस्ट है उसमें जो भी मैटर्स होंगे लॉ बनाने की पावर किसके पास है? पार्लियामेंट। लिस्ट नंबर 2 में पावर किसके पास है? स्टेट। और लिस्ट नंबर 3 में किसके पास है? दोनों के पास। और अगर दोनों में कंफ्लिक्ट हो गया तो प्रिवेल कौन करेगी?
अब सारे बच्चे बोल दो Income Tax आपका लिस्ट नंबर वन से बना। किसी को याद है Income Tax की एंट्री नंबर क्या थी? एंट्री नंबर 82। अच्छा 82 के आगे एक लाइन लिखी हुई थी, taxes on income other than agriculture. तो क्या एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स लगाने की पावर पार्लियामेंट के पास है या पार्लियामेंट के पास नहीं है? पार्लियामेंट के पास। अच्छा, अगर पार्लियामेंट के पास नहीं है तो फिर वो कहाँ पे होगी? State assembly. याद करो लिस्ट नंबर टू और एंट्री नंबर 46 क्या के लिखा था, टैक्स ऑन एग्रीकल्चर इनकम, अगर आपको याद आ रहा हो। फिर एक आपको मैंने कहा था एंट्री नंबर 85 भी है। 85 हमारी किसकी है? कॉर्पोरेट टैक्स की। जो कॉर्पोरेट पर टैक्स लगता है उसको लगाने की पावर कहां से मिली है? एंट्री नंबर 85 लिस्ट नंबर वन, बस ये पर ध्यान देना। फिर ये सारी बातें कंप्लीट करने के बाद ना ये समझ में आ गया भाई लोको बनाने वाला कौन है, फिर एग्जीक्यूट करने वाला आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है। अब पार्लियामेंट ने क्या किया, आपका Income Tax एक्ट बना दिया। फिर हमने Income Tax एक्ट यहाँ पे चेक किया था, Income Tax एक्ट 1961। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, जो हमने यहाँ पे Income Tax एक्ट चेक किया था, अब सोच के बोला Income Tax एक्ट का सेक्शन नंबर चैप्टर वन, उसका सेक्शन नंबर वन आपके सामने है। अब मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है, यहाँ पे जो वर्ड होता है उसको हम क्या बोलते हैं? सेक्शन नंबर। इसको हम क्या बोलते हैं? मार्जिनल। अच्छा, ये हमारे क्या है, सब सेक्शन है या क्लोज है? सब सेक्शन। सब सेक्शन और क्लोज के अंदर मेजर फर्क क्या होता है कि अगर मान लो ऊपर एक बेस लाइन होगी, उस बेस लाइन के बाद जो दिया होगा उसको हम क्या बोलेंगे? क्लोज। और अगर कोई बेस लाइन नहीं होगी, सीधा स्टार्ट होगा तो क्या बोलेंगे? तो ये मेजर फर्क निकल के आ रहा है कि सब सेक्शन जो होते हैं वो सेक्शन का ही पार्ट होते हैं और क्लोजेस जो होते हैं वो सेक्शन का पार्ट नहीं होते, उसकी एक बेस लाइन होती है। उस बेस लाइन को हमें हर क्लोज से पहले पढ़ना पड़ता है, तभी वो क्लोज हमें समझ में आएगा। एक बात मैं और बताऊं, अब जो क्लोजेज होते हैं वो नॉर्मली आपने चेक किया होगा सेक्शन नंबर टू जो हमारा डेफिनेशन क्या उसमें होते हैं, बट क्या हर एक्ट में सेक्शन टू डेफिनेशन का होता है? आंसर इज नो। ये मैंने कल यूट्यूब कम्युनिटी पे क्वेश्चन भी पूछा था। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ यूट्यूब पे कम्युनिटी पे चेक किया करो, डेली एक क्वेश्चन आता है और आपसे आपको क्या होगा, उससे डेली क्लास की रिवीजन होगी कुछ ना कुछ। तो कल मैंने उनसे क्वेश्चन पूछा था कि क्या सेक्शन टू हर एक्ट में डेफिनेशन का होता है? हैरानी की बात यह चालीस परसेंट बच्चा कह रहा है यस होता है। आप समझ पा रहे हो, चालीस परसेंट मतलब अगर बारह सौ बच्चों ने वोट किया तो फोर्टी परसेंट चार सौ अस्सी बच्चा ये बात कह रहा है कि सेक्शन टू डेफिनेशन का ही होता है। तो समझ सकते हो कि एग्जाम में गलती क्यों होती है। तो पहली बात, सेक्शन टू हर एक्ट में डेफिनेशन का नहीं होता। सेक्शन टू किसी किसी एक्ट में डेफिनेशन टू है, किसी किसी एक्ट में सेक्शन थ्री में भी डेफिनेशन है। याद करो मैंने कहा था जनरल क्लोज एक्ट जो है उसमें सेक्शन टू में डेफिनेशन नहीं है। फिर उसके बाद आपका IBC insolvency and bankruptcy code है, उसके अंदर सेक्शन थ्री और सेक्शन फाइव में डेफिनेशन है। तो मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि सेक्शन टू जनरली डेफिनेशन का होता है, बट हर एक्ट में सेक्शन टू डेफिनेशन का होता है, ये कंपलसरी नहीं है, बस ये पर ध्यान दो। उसके बाद फिर डेफिनेशन में जो भी हमें दिए होते हैं उसको हम नॉर्मली क्या बोलते हैं, सब सेक्शन बोलते हैं, क्लोज बोलते हैं। क्लोज ऐसा हम क्लोज क्यों बोलते हैं, क्योंकि ऊपर हमें क्या दी हुई है, बेस लाइन। तो बेस लाइन के बाद जो भी हमें दिया होगा उसको नॉर्मली हम क्या बोलेंगे, क्लोज। अब एक बात मेरे को बताओ, जो भी सेक्शन में जितने भी क्लोज हैं, अगर उन क्लोज में वो डेफिनेशन नहीं है तो क्या हमें डेफिनेशन कौन सी लेनी है? क्या वो सेक्शन टू में कहीं बताया होगा? यस yes, बिल्कुल बताया होगा। याद करो कंपनीज एक्ट में 295 में डिफाइन किया हुआ है कि अगर कंपनीज एक्ट में नहीं है तो फिर एससीआरए ले लो, एसबी और सेबी एक्ट ले लो, तो वहां से डेफिनेशन तुम उठा लो। हाँ, अगर उस एक्ट में नहीं है तो फिर तुम कहां जाओगे? जनरल क्लोज एक्ट के पास जाओगे। अगर जनरल क्लोज एक्ट के पास नहीं है तो फिर तुम क्या डिफाइन करोगे? केस लॉ, जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के केस लॉस होते हैं उनसे उठा लोगे। अगर कोई भी केस लॉ नहीं है तो फिर क्या होगा? सेल्फ इंटरप्रिटेशन लोगे, और अगर सेल्फ इंटरप्रिटेशन जो होगी वो लॉजिकल बेस पर होगी, वो लिटरल बेस पे नहीं होगी। फिर एक पॉइंट आपको मैंने और कहा था कि सेक्शन टू के पास आप तब जाना अगर जो भी तुम सेक्शन पढ़ रहे हो उस सेक्शन में कोई डेफिनेशन नहीं दी हुई। मतलब अगर मान लो उसी सेक्शन में डेफिनेशन है तो फिर हमें उसी को ही फॉलो करना है, फिर हमें टू के पास नहीं जाना। एक बात और बताओ, जब तुम सेक्शन टू डेफिनेशन का पढ़ोगे तो ऊपर एक लाइन लिखी थी, लाइन क्या लिखी थी कि जो भी हम सेक्शन टू में डेफिनेशन दे रहे हैं उस डेफिनेशन को तुम तब फॉलो करना अगर इस वर्ड का यूज किसी और कॉन्टेक्स्ट में ना हो रहा हो। मतलब अगर इस वर्ड को कोई भी सेक्शन किसी और कॉन्टेक्स्ट में यूज कर रहा है तो फिर उसी कॉन्टेक्स्ट में उसका यूज करना है, वहां पे सेक्शन टू प्रिवेल नहीं करेगा, बस ये पर ध्यान दो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि बहुत सारे बच्चे आर्ग्यूमेंट करते हैं, सर इसका तो मतलब हमने टू के अंदर ये पढ़ा था, यस पढ़ा था, बट टू के ऊपर एक लाइन भी थी, और टू की उस लाइन ने कहा था कि अगर इसका कॉन्टेक्स्ट कुछ अलग निकल रहा है, ये किसी और कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है, तो उसको वैसे ही रीड करना, फिर इस कॉन्टेक्स्ट से मत पढ़ना जो हम तुम्हें बता रहे हैं। हाँ, अगर कोई और कॉन्टेक्स्ट नहीं निकल के आ रहा, फिर उस वर्ड का मीनिंग क्या होगा, फिर हम तुम्हें बताने जा रहे हैं, बस ये पर ध्यान दो। ये सारी बातें भी हमने कंप्लीट की थी। अब ये सारी बातें कंप्लीट करने के बाद ना फिर आपको याद आ रहा हो डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स की डेफिनेशन क्या है और इसमें डिफरेंस क्या है, वो थोड़ा सा हमने देखा था। एक बार सारे बच्चों को फटाफट से बता दो जी, डायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या होता है? ऐसा कोई भी टैक्स जिस पर्सन पे लेवी होगा, अगर बर्डन भी तो वो क्या बन जाएगा? डायरेक्ट। और अगर बर्डन जो है वो डिफरेंट पर्सन पर आएगा तो वो क्या बन जाएगा? इनडायरेक्ट। अच्छा, डायरेक्ट टैक्स के अंदर मेनली एग्जांपल क्या निकल के आते हैं? Income Tax हो गया, गिफ्ट टैक्स हो गया, कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, ये तो सारे के सारे क्या है? डायरेक्ट। आईडीटी में एग्जांपल क्या निकल के आ रहे हैं? जीएसटी। और डायरेक्ट टैक्स की नेचर क्या है? प्रोग्रेसिव, मतलब जैसे जैसे वैसे वैसे, और उसकी नेचर क्या है? रिग्रेस। रिग्रेसिव का मतलब क्या होता है? फिक्स नेचर। मतलब क्या इनडायरेक्ट टैक्स जो है क्या वो अमीरों और गरीबों के अंदर भेद करेगा? नहीं। बट क्या डायरेक्ट टैक्स करेगा? डायरेक्ट अमीरों पर ज्यादा लगेगा, गरीबों पर, और आईडीटी दोनों पर क्या लगेगा? सेम। ये बातें हमने कंप्लीट की। फिर मैंने कहा था कि डायरेक्ट टैक्स में ना एक प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर वाला कॉन्सेप्ट भी होता है जो आज हमें दिखेगा, बट आईडीटी में ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होता। फिर मैंने कहा था कि डायरेक्ट टैक्स का डिपार्टमेंट कौन सा होता है? सीबीडीटी। और आईडीटी का डिपार्टमेंट कौन सा होता है? अच्छा, सीबीडीटी की फुल फॉर्म क्या निकल के आती है? सेंट्रल बोर्ड ऑफ। और सीबीएसई की फुल फॉर्म क्या है? Central board of indirect tax and custom. ये आपकी उसकी फुल फॉर्म निकल के आ रही है। तो ये सारी बातें हमने डिफरेंसेस के अंदर हमने कंप्लीट की थी।
ये सारी बातें कंप्लीट करने के बाद ना तो फिर एक लास्ट पॉइंट और है, एक हमने टैक्स प्लानिंग, टैक्स अवॉइडेंस और टैक्स इवेजन का मतलब समझा था। एक बार मेरे को ये क्लियर कर दो, टैक्स प्लानिंग का मतलब क्या होता है? प्लानिंग लीगल होती है, इलीगल होती है? लीगल। और साथ में क्या होती है? एथिकल, लीगल एंड एथिकल। अच्छा एथिकल क्यों है? क्योंकि गवर्नमेंट ने हमें खुद कहा है कि तुम इसको यूज करके टैक्स कम कर सकते हो, उसको हम प्लानिंग बोलते हैं। फिर अगर बात करूंगा टैक्स अवॉइडेंस की, अच्छा अगर अवॉइडेंस की बात करूंगा तो क्या वो लीगल है या इलीगल है? लीगल है, बट वो क्या है? अनएथिकल क्यों है? क्योंकि लो में एक कमी है, लो में एक प्रॉब्लम है, लो में एक लैक्यूना है, लूपहोल है, उसको यूज करके अगर मैं टैक्स कम करूंगा तो उसको हम क्या बोलते हैं? अवॉइडेंस बोलते हैं। एक बात मेरे को सोच के बताओ सर, आज अगर आप हो या मैं हूं, कोई भी आदमी सौ परसेंट परफेक्ट बिल्कुल भी नहीं हो सकता। अगर हम कहें ना यार मेरा आदर्श सौ परसेंट परफेक्ट है, तो तुम भगवान को फॉलो कर सकते हो, किसी इंसान को फॉलो नहीं कर सकते। और अगर आप चेक करोगे लोगों ने तो भगवान को भी नहीं छोड़ा। भाई सिंपल सी बात है, हमारी तो औकात ही कुछ नहीं है ना, हमारे तो औकात उन कुछ भी नहीं, हम तो उनके पैरों के बराबर भी नहीं है। जब लोगों ने भगवान को नहीं छोड़ा तो हम कुछ भी नहीं है। तो मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, सौ परसेंट परफेक्शन तुम्हें कहीं नहीं मिलेगी। तो गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है कि अगर अवॉइडेंस की बात होगी तो कहीं ना कहीं लो में लूपहोल्स होंगे, क्योंकि लो बनाने वाले भी लोग ही हैं, भगवान नहीं है। अब अगर लूपहोल्स हैं, लूपहोल्स मतलब कमियां हैं, उस कमी को आपने पकड़ लिया, उस कमी को यूज करके अगर तुम टैक्स कम करोगे तो वो अवॉइडेंस की बातें होंगी, इवेजन की बातें नहीं होंगी, ना ही वो प्लानिंग की होंगी। बट अगर मैं बात करता हूं टैक्स इवेजन, इवेजन का मतलब क्या होता है? क्या ये लीगल है या इलीगल है, और एथिकल है या अनएथिकल है? क्योंकि यहां पे क्या कर दिया आपने, लो को ही ब्रेक कर दिया। तो जब लो को ही ब्रेक कर दिया तो वो किस कैटेगरी में कवर हो गया? इवेजन वाली कैटेगरी में कवर हो गया, इसको हम इवेजन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने पर्सनल खर्चे अपने बिजनेस के पी एंड एल में डेबिट कर दिए तो वो इवेजन है। <clears throat> मैंने अपनी सेल कम दिखा दी तो वो इवेजन है। मैंने कहीं से रिश्वत ले ली, ब्लैक मनी ले ली, तो ये सारी की सारी बातें क्या हैं, इवेजन में कवर होती हैं। इवेजन में इंटरेस्ट, पेनल्टी और आपको जेल भी हो सकती है, बस ये बात ध्यान दो जी, ठीक है जी। तो ये सारी बातें हमने यहां तक कंप्लीट की थी। एक पॉइंट हमने और कंप्लीट किया था, अगर आप कहते रहो टैक्स हेवन। अच्छा टैक्स हेवन का मतलब क्या होता है? जहां पर जिस कंट्री में ज्यादा टैक्स होता है या जिस कंट्री में टैक्स ही नहीं होता, टैक्स ही नहीं होता या कम टैक्स होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? टैक्स हेवन। ऐसे बहुत सारी कंट्री है जहां पे आज टैक्स नहीं है या बहुत कम टैक्स है, उसको हम टैक्स हेवन वाली कंट्रीज में काउंट करते हैं, ये बात ध्यान दो। बट इंडिया टैक्स हेवन में कवर नहीं होता, यहाँ पे हाईएस्ट टैक्स पूरे वर्ल्ड का हमारे इंडिया में है, ये बात ध्यान देना जी। कंप्लीट है यहाँ तक? चलो जी, अब जाके हमारा बेस क्लियर हो जाता है और अब जाके हम स्टार्ट कर सकते हैं जी आपका सबसे पहला सेक्शन, सबसे main section, that is section number four जी। एक बार हेडिंग डाल दो बुक में, नोटबुक खोलो अपनी, बिल्कुल ब्लैंक पेज, बिल्कुल ब्लैंक पेज लेना और बिल्कुल ब्लैंक पेज पे सबसे ऊपर हेडिंग डाल दो section number four, section number four.
ठीक है नहीं, सेक्शन नंबर 4। एक बार सेक्शन नंबर 4 की हेडिंग बोलना, हेडिंग क्या लिखी हुई है? Charging section of income tax. एक बार और बोल दो, चार्जिंग सेक्शन ऑफ, एक बार और बोल दो। अब एक बात मेरे को बताओ सर, सेक्शन नंबर 4 ये बात कहना चाह रहा है charging section of income tax, इसका मतलब क्या पहले समझो। जब मैं बात करता हूं charging section of income tax, तो चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या होता है? चार्जिंग सेक्शन मतलब ऐसा सेक्शन जो आपके ऊपर एक चार्ज इंपोज करेगा। चार्ज इंपोज करने का मतलब क्या है? ये पूरा का पूरा Income Tax Act किस पर्सन पर लगेगा, किस इनकम पर लगेगा, कैसे लगेगा, किस रेट से लगेगा, ये सारी की सारी बातें सेक्शन 4 में है। तो सेक्शन 4 किसी पर्टिकुलर चैप्टर का चार्जिंग सेक्शन नहीं है। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि तुम्हारे ऊपर ये चैप्टर कब लगेगा, मैं कह रहा हूं तुम्हारे ऊपर पूरा Income Tax Act ही कब लगेगा। It means अगर कोई पर्सन इस पूरे इंडिया में है या पूरे ब्रह्मांड में है, उसके ऊपर इंडियन Income Tax Act ही तब लगेगा जब सेक्शन 4 की कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी। आपने कहा सर मैं इनकम कमा रही हूं, तो क्या मुझे उस इनकम पर टैक्स देना है? मुझे नहीं पता, सेक्शन 4 चेक करना पड़ेगा। सर फॉर एग्जांपल मान लो मैं 20 तरह से इनकम कमा रहा हूं, उस 20 इनकम पर किस रेट से मुझे टैक्स पे करना है, ये सारी की सारी बातें 4 में है। क्या Income Tax इंडिविजुअल पर है, कंपनी पर है, फर्म पर है, एचयूएफ पर है, किस किस पर है, ये सारी बातें 4 के अंदर है। तो सिंपल सी बात ये निकल के आ रही है, जब भी तुम प्रैक्टिकल लाइफ में कभी भी कंसल्ट करोगे, अगर तुम्हें किसी को बताना है कि तुम्हारे ऊपर Income Tax Act की एप्लीकेबिलिटी क्या होगी, वो तब पता लग पाएगा अगर सेक्शन 4 वहां पे सेटिस्फाइड होगा। तो सेक्शन 4 किसी चैप्टर का चार्जिंग सेक्शन नहीं है, जो हम Income Tax पढ़ने जा रहे हैं उस पूरे के पूरे Income Tax Act की ही एप्लीकेबिलिटी कब होगी, ये सारी बातें सेक्शन 4 के अंदर है। ठीक है जी, तो आप समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसी चैप्टर का चार्जिंग नहीं है। ये आपको ये बताएगा कि जो तुम Income Tax पढ़ने जा रहे हो वो किस पर्सन पे लगेगा, कैसे लगेगा, किस इनकम पे लगेगा, किस रेट से लगेगा, ये सारी बातें 4 के अंदर है जी। अब एक बार चेक करते हैं सेक्शन नंबर 4 की लैंग्वेज क्या है। ये आपके सामने सेक्शन नंबर 4 है जी, बहुत ध्यान से पढ़ना सर। और ये सेक्शन 4, इसको एक सेक्शन मत समझना, ये पूरा का पूरा Income Tax है। मैं तुम्हें फील करा दूंगा कि इन 10 लाइनों के अंदर पूरा का पूरा Income Tax है। तो ये अपने आप में पूरे Income Tax से भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बस ये बात ध्यान दो जी। ठीक है जी, अब एक बार चेक करते हैं सेक्शन नंबर 4 हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। एक बार ना बिल्कुल बेसिक रीडिंग लेते हैं, जैसे आप कोई बुक पढ़ते हो, नोवेल पढ़ते हो ना, बिल्कुल बेसिक रीडिंग एक बार वैसे लेते हैं कि सेक्शन 4 में क्या लिखा हुआ है। आओ जी, एक बार सारे बच्चे स्टार्टिंग से मेरे साथ पढ़ेंगे, पढ़ना स्टार्ट करो, क्या लिखा हुआ है। Every person whose total income of the previous year exceed the maximum amount which is not chargeable to income tax is an assessee and chargeable to income tax at the rates or rates prescribed in the Finance Act for the relevant.
ये सेक्शन 4 है बस। अब सेक्शन 4 को हमने एक बार रीड तो कर लिया, अब इसके वन बाय वन वर्ड जो लिखा है ना उसको एनालाइज करते हैं, वो क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहला वर्ड ये बात कहना चाह रहा है, अच्छा एक बार दोबारा बोलो, सेक्शन 4 जो हम पढ़ रहे हैं क्या किसी चैप्टर का चार्जिंग सेक्शन है या पूरे Income Tax का? तो ये तुम्हें क्या बताएगा, कोशिश करो, ये तुम्हें क्या बताएगा कि पूरा Income Tax एक्ट ही किस पर्सन पे लगेगा और किस पे नहीं लगेगा। तो जिस पे लगेगा उस पे Income Tax की बातें होंगी, जिस पे एक्ट ही नहीं लगेगा उस पे Income Tax की बातें नहीं होंगी। तो अब एक बार चेक करते हैं सेक्शन नंबर 4 का सबसे पहला वर्ड क्या निकल के आ रहा है। एक बार पहला वर्ड बोला क्या निकल के आ रही है, एवरी पर्सन। अब बहुत ध्यान सुना, पहला वर्ड लिखा है एवरी पर्सन। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, जब मैंने बोला एवरी पर्सन तो तुम्हें क्या फील आ रही है कि सेक्शन 4 ने बोला एवरी पर्सन। सोच के बताओ, क्या Income Tax एक्ट इंडिविजुअल पे लगेगा, कंपनी पे लगेगा, फर्म पे लगेगा, एओपी पे लगेगा, बीओआई पे लगेगा, एचयूएफ पे लगेगा, लोकल अथॉरिटी पे लगेगा, कोऑपरेटिव सोसाइटी पे लगेगा, सब पर लगेगा? अच्छा, आपने ये मुझे क्यों कहा सब पर लगेगा? क्योंकि क्या लिखा हुआ है एवरी, बट मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, आपने कहा सर सब पर लगेगा, मैंने कहा क्यों लगेगा, आपने कहा सर एवरी पर्सन लिखा तो हुआ है, बट मेरा क्वेश्चन अब यहां से निकल के आ रहा है कि एवरी का मतलब तो हर होता है, बट पर्सन में सब लोग कवर होंगे, ये तुम्हें कैसे पता? क्या पता पर्सन की डेफिनेशन Income Tax एक्ट में जो दी हो उसमें लिखा हो पर्सन मींस ओनली इंडिविजुअल। सर क्या पता पर्सन की डेफिनेशन सेक्शन 2 में जो दी होगी, क्या पता उसमें लिखा हो पर्सन मींस ओनली इंडिविजुअल। और अगर पर्सन मींस ओनली इंडिविजुअल है तो सेक्शन 4 सिर्फ इंडिविजुअल पर है। क्या पता पर्सन में लिखा हो पर्सन मींस ओनली एचयूएफ। तो मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि आपने आंखें बंद करके आंसर नहीं देने कि एवरी पर्सन लिखा है तो एवरी पर्सन मतलब हर पर्सन पे लगेगा। आपको यह चेक करना पड़ेगा भाई पर्सन में कौन आएगा और कौन नहीं आएगा, क्योंकि जो जो पर्सन में आएगा उस पे Income Tax एक्ट लगेगा, जो जो पर्सन में नहीं आएगा उस पे नहीं लगेगा। तो सबसे पहली डेफिनेशन ये निकल के आ रही है कि what is the meaning of person, कि पर्सन की डेफिनेशन में कौन कवर होगा और कौन कवर नहीं होगा, क्योंकि जो कवर होगा उस पे सेक्शन 4 है, जो कवर नहीं होगा उस पे सेक्शन 4 नहीं है। तो सबसे बड़ा दिमाग में क्वेश्चन क्या आ गया, पर्सन में, और पर्सन में कौन आएगा, इसको डिफाइन किया है सेक्शन 231 ने। अब एक बार चेक करते हैं, ओ माय गॉड, एक बार अब यहां पे एक बार देखना नहीं पर्सन में क्या लिखा हुआ है, वो ये बात कहना चाह रहे हैं person as define in section 2 sub section 31।
हाँ जी, टू सब सेक्शन 31 या टू क्लोज 31, क्योंकि सेक्शन 2 में क्या है? क्लोज। अच्छा, सेक्शन 2 में क्लोज है, नॉर्मली क्लोज ही होती है या ऊपर एक बेस लाइन दी हुई है? अगर सेक्शन 2 के ऊपर बेस लाइन नहीं होती तो ये क्या बन जाता? तो अभी ये क्लोज है। तो वही बात कहना चाह रहे हैं, सेक्शन 2 क्लोज नंबर 31 ऑफ Income Tax act 1961, यहां पे लिखा है पर्सन इंक्लूड्स। अब बहुत ध्यान सुनना, अब ये 231 ना सर ये मेरे खुद की लैंग्वेज नहीं है, ये Income Tax एक्ट की लैंग्वेज है। वो ये बात कहना चाह रहे हैं पर्सन इंक्लूड्स। आप बताओगे पर्सन इंक्लूड्स, इंक्लूड्स का मतलब क्या है? यानी इंक्लूड्स का मतलब क्या है कि पर्सन में यही लोग आएंगे जो हम बताने जा रहे हैं, या पर्सन में ये भी लोग आएंगे जो हम बताने जा रहे हैं। अच्छा, ये भी का मतलब क्या होता है कि और भी लोग यहां पे कवर। अच्छा, अगर यहां पे पर्सन मींस लिखा होता तो मींस का मतलब क्या होता है? मींस का मतलब मतलब नहीं होता, मींस का मतलब होता है एग्जॉस्टिव, कि पर्सन में यही कवर होगा जो यहां पे है। अगर यहां पर पर्सन नेमली वर्ड लिखा होता तो इसका मतलब क्या होता? क्योंकि बहुत जगह पर आपको देखने को मिलेगा नेमली वर्ड, नेमली का मतलब भी एग्जॉस्टिव होता है। अगर यहां पे वर्ड लिखा होता person such as, such as का मतलब क्या होता है? सच एज का मतलब होता है इंक्लूसिव, पर्सन जैसे कि, हम एग्जांपल दे रहे हैं, एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है। अगर यहां पे एक वर्ड लिखा होता पर्सन बाय वे ऑफ, तो बाय वे ऑफ का मतलब भी क्या होता है? एग्जॉस्टिव। ये बात ध्यान देना, कहीं मींस वर्ड आ जाए, कहीं नेमली वर्ड आ जाए, कहीं वे ऑफ वर्ड आ जाए तो वो एग्जॉस्टिव है, कहीं इंक्लूड्स वर्ड आ जाए और कहीं सच एज वर्ड आ जाए वो इंक्लूसिव है। तो सारे बच्चों को फटाफट से बोल दो, इन्होंने सेक्शन 231 में इंक्लूड्स लिखा है, मींस लिखा है, तो इंक्लूड्स का मतलब क्या है? इंक्लूसिव। इंक्लूसिव मतलब पर्सन में यही लोग कवर होंगे, ये भी लोग कवर होंगे, ये भी। अब सबसे पहला इन्होंने क्या कवर किया? एन, अब सोच के बोलना, एन इंडिविजुअल मतलब एक इंडिविजुअल भी एक पर्सन है। अच्छा, इंडिविजुअल भी एक पर्सन है, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, इंडिविजुअल भी एक पर्सन है, कौन सा इंडिविजुअल? मेल, फीमेल या दोनों? दोनों। मैरिड, अनमैरिड या दोनों? दोनों। माइनर, मेजर या दोनों? बहुत सोच समझ के आंसर देना सर। देखो सेक्शन 4 पे टाइम लगा दोगे तो पूरा Income Tax तुम्हारे लिए इजी बन जाएगा। अगर सेक्शन 4 पे टाइम नहीं लगोगे, पूरे Income Tax में घिसते रहना, तुम्हें कुछ भी समझ में नहीं आएगा। क्योंकि आप जो ये मुझे बताने जा रहे हो इसका इफेक्ट सुनो पहले, इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा, क्योंकि जो आप मुझे बोल रहे हो उस पर तुम एक्ट लगा रहे हो, किसी और पे नहीं लगा रहे। तुमने बोला मेजर, इसका मतलब क्या है? तुमने माइनर को पर्सन नहीं माना। अगर तुमने माइनर को पर्सन नहीं माना, सेक्शन 4 उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं हुआ, तो माइनर की सारी की सारी इनकम एग्जाम्प्ट हो गई। तो क्या यार पूरे इंडिया में माइनर जो भी इनकम कमा रहे हैं क्या वो सारी एग्जाम्प्ट है? बट तुम तो कहना चाह रहे हो।
भाई आप तो यही कहना चाह रहे हैं ना, आप ये कहना चाह रहे हैं सर माइनर जो होते हैं माइनर पर्सन नहीं होते। अब अगर माइनर पर्सन नहीं होते तो उनकी इनकम पे Income Tax की बातें नहीं होंगी, बट माइनर तो बहुत पैसा कमा रहे हैं। अरे एक बात मेरे को बताओ, वो एक मूवी आई थी बजरंगी भाईजान, देखिए आपने बजरंगी भाईजान? उसमें वो थी ना मुन्नी बदनाम, मुन्नी मुन्नी बदनाम हुई, हाँ मुन्नी थी। अच्छा किस किसने वो मूवी देखी है बजरंगी भाईजान? ओके सबने देखी है, जिसने नहीं देखी मैं बता दूं, उस एक छोटी सी बच्ची ने पूरी मूवी बिना बोले निकाल दी थी, सिर्फ एक्सप्रेशन से। और क्या, और फिर लास्ट में वो जाके बोली थी, बिल्कुल लास्ट में जाके बोली, जब वो लास्ट में सलमान खान जा रहा होता है, फिर वो पे-, ऐसे पीछे मुड़ के बोलती है मामा, ऐसा होता है ना, फिर सलमान खान दौड़ा दौड़ा आता है, दौड़ा दौड़ा आता है, फिर वो मुन्नी को ऐसे उठाता है, ऐसे मूवी खत्म हो जाती है एकदम। मुन्नी ऊपर हाथ यहाँ, मुन्नी गिरेगी नहीं गिरेगी वो नहीं पता अभी। अब सोच के हमको बताना, क्या मूवी के उस मुन्नी ने पैसे लिए होंगे नहीं लिए होंगे? बट आपके अकॉर्डिंग तो उससे उसकी सारी इनकम एग्जाम्प्ट है, क्योंकि आपने कहा कि माइनर जो है वो एक पर्सन नहीं है। आप समझ, मैंने कहा ना, आप जो बोलते हो, आप जो रिप्लाई करते हो, उसका इफेक्ट समझो पहले, इफेक्ट क्या, और आप कभी गलत बोलोगे ही नहीं। हम क्या कर रहे हैं, किसकी डेफिनेशन पढ़ रहे हैं? पर्सन। और जो पर्सन नहीं है क्या उस पर सेक्शन 4 है? बताते रहो, जो पर्सन नहीं है क्या उस पर सेक्शन 4 है? अब अगर सेक्शन 4 नहीं है तो क्या Income Tax एक्ट है? तो ये सोच के आंसर देना मुझे कि तुम आंसर क्या दे रहे हो, क्योंकि माइनर की भी यार करोड़ों रुपए की इनकम है। आज, आज डांस इंडिया डांस देख लो, इंडियन आइडल देख लो, सीरियल देख लो, हर जगह बच्चे भरे पड़े हैं भाई साहब, बच्चे एक्टर बने पड़े हैं, एक्टिंग करने के 50 से लाख रुपए ले रहे हैं, वो 1 करोड़ रुपए ले रहे हैं। तो आपके अकॉर्डिंग तो वो सारी इनकम एग्जाम्प्ट हो गई, और गवर्नमेंट तो पागल है फिर तो। फिर तो हर बच्चा माइनर क्या करेगा, एक्टिंग करेगा, पैसे कमाएगा, पेरेंट्स को देगा, पेरेंट्स काम ही नहीं करेंगे। नहीं यार ये बात समझ यार, तो सोच समझ के बोलना। जब इन्होंने इंडिविजुअल लिखा है, जब इन्होंने इंडिविजुअल लिखा है, मैं तुम्हें ये नहीं कह रहा कि माइनर टैक्स पे करेगा नहीं करेगा, मैं ये कह रहा हूं कि माइनर पर्सन है ना या नहीं, नहीं है, पर्सन तो है जी। अब बच्चा कह रहा है सर वो कैसे टैक्स पे करेगा? मैंने तुम्हें ये कब कहा कि माइनर टैक्स पे करेगा? मैंने ये कहा कि माइनर एक पर्सन है, उसके बिहाफ पे जो भी लीगल गार्जियन होंगे वो टैक्स पे कर देंगे, बट पर्सन तो बनाना पड़ेगा ना। अगर पर्सन ही नहीं बनाओगे उसकी इनकम कैसे टैक्सेबल होगी बताओ? तो मैंने सारे बच्चे बोल दो, यहां पे लिखा है पर्सन इंक्लूड्स इंडिविजुअल, इंडिविजुअल मतलब मेल फीमेल या दोनों, उसके बाद मैरिड अनमैरिड या दोनों, माइनर मेजर या दोनों, रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट या दोनों।
रेजिडेंट कवर होंगे, नॉन रेजिडेंट कवर होंगे या दोनों कवर होंगे? दोनों कवर होंगे, क्योंकि अगर कोई फिरंगी इंडिया में आके पैसा कमाएगा तो वो टैक्स पे करेगा ना, तो चाहे रेजिडेंट हो चाहे नॉन रेजिडेंट हो। इंडियन सिटीजन, फॉरेन सिटीजन या दोनों? इंडियन सिटीजन, फॉरेन सिटीजन या दोनों? दोनों। जब तुम नालायक हो नॉन रेजिडेंट को यहां पे कवर कर रहे हो तो फॉरेन सिटीजन में प्रॉब्लम क्यों आ रही है तुम्हें? जब तुमने फिरंगी ऊपर कवर कर लिया तो फिरंगी तो फॉरेन सिटीजन ही होगा नॉर्मली। और मैं कह रहा हूं तू इंडियन सिटीजन है या फॉरेन सिटीजन है, भाई सिंपल सी बात है, तू पर्सन बनेगा। पर्सन बनने के बाद क्या होगा, हम चेक करेंगे तूने इनकम कमाई कहां है। यार एक बात मेरे को बताओ, आज हमारे जीजू, जीजू कौन है? निक जोनस, जिनको हम पूरे इंडिया वाले जीजू बोलते हैं। एक बार मैंने क्लास में उसका नाम ले दिया निक जोनस, लड़की बोल पड़ी सर जीजू बोलो। मैंने कहा भाई साहब ये क्या मतलब है, बच्चे के एक अलग ही इमोशंस होते हैं कई बार। अब एक बात मेरे को बताओ, मान लो जीजू मैं बोलता हूँ, उसके बाद उसके बाद मैं फिर उनको आराम से बोलता हूँ। अब मान लो जीजू हैं, अब जी अच्छा वैसे जी, हमारे जीजू करते क्या हैं? सिंगर हैं। अब अगर मान लो वो इंडिया में आकर कोई भी सिंगिंग परफॉर्मेंस देते हैं तो क्या पैसे लेंगे नहीं लेंगे? वो रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट है, इंडियन सिटीजन है फॉरेन सिटीजन है। अब अगर पैसा इंडिया में कमा रहे हैं तो क्या वो पैसा इंडिया में टैक्सेबल होना चाहिए नहीं होना चाहिए? बट वो टैक्सेबल कब होगा? अगर सेक्शन फोर लगेगा। सेक्शन फोर तब लगेगा अगर वो पर्सन बनेंगे। तो सिंपल सी बात यह निकल के आ रही है कि पर्सन में resident, non resident, Indian citizen, foreign citizen कोई भी हो, अगर तुम इंडिविजुअल हो ना, तुम यहां पे कवर हो। बस ये पर ध्यान दो जी। तुमको सारे बच्चे फटाफट से बोल दो जी, पहली कैटेगरी में कौन कवर हो गया? पर्सन इंक्लूड्स, और इंडिविजुअल कौन से? इंडिविजुअल कौन से? किसी पर्टिकुलर कैटेगरी के सब इंडिविजुअल, सब इंडिविजुअल यहां पे आ जाएंगे, बस ये पर ध्यान दो जी। उसके बाद फिर यहां पे कौन आएगा जी? सेकंड कैटेगरी में यहां पे कवर हो रहे हैं जी। सेकंड कैटेगरी में Hindu undivided family, Hindu undivided family HUF जो होती है वो भी यहां पे कवर है। अब मान लो फॉर एग्जांपल ये कंप्लीट एचयूएफ है, एचयूएफ एक सेपरेट लीगल एंटिटी है Income Tax एक्ट के अंदर। इंडिविजुअल और एचयूएफ अलग अलग। जैसे मान लो मेरी, मेरी एक एचयूएफ भी है, मैं इंडिविजुअल भी हूं। मैं कुछ इनकम अपने एचयूएफ के नाम से लेता हूं, कुछ इनकम अपने नाम से लेता हूं। उनको एग्जम्पशन लिमिट अलग मिलती है, मुझे अलग मिलती है। ये कैसे प्रूफ हो रहा है? पर्सन की डेफिनेशन में दोनों अलग अलग है। अब मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, एक बार दोबारा बोलना, इसकी एचयूएफ की फुल फॉर्म क्या निकल के आ रही है? Hindu undivided family. अब क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है, एचयूएफ को प्रैक्टिकली हम टैक्स प्लानिंग के लिए यूज करते हैं, टैक्स बचाने के लिए हम बहुत यूज करते हैं एचयूएफ को। आपको मैं आगे रख के बताऊंगा एचयूएफ के थ्रू टैक्स कैसे बचता है। मैं भी बचा रहा हूं, अपने मेरे फादर भी बचा रहे हैं, और पहले हम नहीं बचाते थे। अब मैंने अपने फादर की भी एचयूएफ ओपन करवाई और मैंने अपनी भी एचयूएफ ओपन की है। कुछ इनकम एचयूएफ में आती है, कुछ इनकम पर्सनल लेते हैं। अब क्या वो इनकम डाइवर्ट हो रही है नहीं हो रही है? तो एक बच्चा ये बात कहता है सर एचयूएफ कौन बना सकता है? पहली बात कोई भी हिंदू वो तो बना ही सकता है।
अब दूसरा क्वेश्चन ये निकल कर रहा है कि हिंदू के अलावा मान लो सिख फैमिली है, तो क्या सिख फैमिली एचयूएफ क्रिएट कर सकती है? हम कहते हैं हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, ये लाइन हमने बचपन के अंदर कभी पढ़ी थी। तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, हिंदू तो बना सकता है, नाम ही इसका हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, तो हिंदू तो आएगा ही आएगा। सेकंड क्वेश्चन आ रहा है सिख फैमिली क्या बना सकती है? यस या नो? यस, सिख फैमिली बना सकती है। जैन फैमिली क्या बना सकती है? यस बना सकती है। क्रिश्चियन फैमिली, क्रिश्चियन फैमिली क्या बना सकती है? Answer is no, Christian family HUF create नहीं कर सकती। मुस्लिम फैमिली क्या एचयूएफ क्रिएट कर सकती है? Answer is no, Muslim family भी एचयूएफ क्रिएट नहीं कर सकती। बुद्धिस्ट फैमिली क्या एचयूएफ क्रिएट कर सकती है? Answer is yes, HUF create कर सकती है। तो बस इतनी सी बात ध्यान देना कि मुस्लिम फैमिली और Christian family can not create HUF, वो एचयूएफ का बेनिफिट नहीं ले सकते। ऐसी बात आपके हिंदू लॉ के अंदर लिखी हुई है। अब वो फ्यूचर में कभी लॉ चेंज होगा वो तब की बात है, बट अभी तक मुस्लिम फैमिली और क्रिश्चियन फैमिली यहां से बाहर हैं। जो हिंदू हैं, जो सिख हैं, जो जैन हैं, जो बुद्धिस्ट हैं, वो एचयूएफ क्रिएट कर सकते हैं, उसको बनाकर टैक्स का बेनिफिट वो ले सकते हैं। क्या बात मेरा समझ में आ रही है जी? अब मुझे फटाफट से बोला, पहला कौन आ गया? इंडिविजुअल। दूसरा कौन आ गया? एचयूएफ। तीसरा, तीसरा एक बार चेक करना क्या लिखा है, कंपनी भी एक पर्सन है। अच्छा कंपनी कौन सी? इंडियन, फॉरेन या दोनों? कोई भी कंपनी हो, चाहे इंडियन हो चाहे फॉरेन हो, दोनों कंपनी पर्सन वाली कैटेगरी में कवर होंगी, दोनों पर Income Tax की बातें होंगी। फिर फोर्थ कैटेगरी यहां पर्सन में कवर हो रही है जी, फोर्थ कैटेगरी यहां पर्सन में आ रही है, दैट इज फर्म। और फर्म इंक्लूड्स एलएलपी, यहां पे एलएलपी भी कवर हो जाएगी। पार्टनरशिप फर्म हो गया, प्रोप्राइटरशिप फर्म हो गया, एलएलपी हो गया, ये सब इस कैटेगरी में कवर है, ये भी पर्सन में आती है। उसके बाद फिर आ रहा है एसोसिएशन ऑफ पर्सन और body of individual whether incorporated और नॉट। अब ये एओपी और बीओआई क्या आते हैं जी? गवर्नमेंट का ये भी पर्सन है, इनकी भी सेपरेट एंटिटी है, इनके भी अलग रेट है, इनकी भी अलग एग्जम्पशन लिमिट है। बट ये एओपी और बीओआई होते क्या हैं? एक बार एओपी की फुल फॉर्म बोलना क्या है? एसोसिएशन ऑफ, मतलब हम एक एसोसिएशन बना रहे हैं, किसकी एसोसिएशन? पर्सन की। बीओआई बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। आपको मैं एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो आप में से सारे बच्चे ना लक्ष्मी नगर में रहते हैं, मान लेते हैं सारे बच्चे लक्ष्मी नगर में रहते हैं और मैं भी लक्ष्मी नगर में रहता हूं, और हम सब एक गली में रहते हैं, हम सब एक गली में रहते हैं और ऐसी गली में रहते हैं कि जहां पे गड्ढे बहुत हैं। क्या हुआ, तीन चार बार हमारी गली में ऐसा एक्सीडेंट हो गया कि तीन चार को चोट लग गई, रात को अंधेरा होता है, कोई आ रहा होता है वो गड्ढे में गिर जाता है।
अब गड्ढे में गिर गया, नुकसान तो उसका हो गया, पट्टियां लग रही हैं, हॉस्पिटल के अंदर भर्ती है, और एक इंसान की तो डेथ ही हो गई अचानक से। वो खतरनाक काम। फिर हमने सबने डिसाइड किया, मैं कहा यार कुछ ऐसा करते हैं, गवर्नमेंट तो कुछ नहीं कर रही, हम कुछ मिलकर कर लेते हैं। भाई हम यहां सौ लोग रह रहे हैं, सौ की जिंदगी तो है, या गवर्नमेंट की वेट करोगे तुम? आप लोगों ने कहा सर क्या कर सकते हैं? मैं कहा क्या कर सकते हैं, ऐसा करते हैं सब पचास पचास हजार रुपए इकट्ठे करते हैं और एक कॉन्ट्रैक्टर को बोल देते हैं सड़क बना देगा वो। भाई गवर्नमेंट थोड़ा मना कर रही है, गवर्नमेंट तो ये भी सोचती होगी ना, गवर्नमेंट कहती होगी तुम कुछ काम, कुछ काम तुम भी कर लो। भाई अगर मान लो मैं उस गलियों तक नहीं पहुंच पा रही तो तुम्हारी गली है, तुम सुधार लो उसको। बहुत सारे सोसाइटी वाले काम करते हैं, आपको पता होगा कई गलियों वाले ये काम करते हैं, अपनी गली के बाद बहुत बढ़िया सा गेट लगवाते हैं, सिक्योरिटी गार्ड रखवाते हैं, वहां पे गार्डन बनवाते हैं, ये कई लोग सोसाइटी वाले करते हैं अच्छा खासा। तो आपने कहा नहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब सोच के बोला, हमने एक बॉडी बनाई इंडिविजुअल की, किस पर्पस के लिए? एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए। इसको बोलते हैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। इसको क्या बोलते हैं? Body of individual. एक ऐसी बॉडी बनाई गई इंडिविजुअल की जो किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए बनी है, वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद मे बी ये बॉडी खत्म हो जाएगी। तो गवर्नमेंट ने कहा इसकी एक अलग एंटिटी है। अच्छा अब क्या हुआ, हम सबने एक बॉडी बनाई तो हम अपना काम करने लगे, कॉन्ट्रैक्टर आया और सड़क बनाने लग गया। तो मान लो अंबानी जी, मुकेश अंबानी एक दिन यहां से गुजर रहे थे, उसने देखा भाई छोटे छोटे बच्चे भाई सब लगे हुए हैं सेवा करने के लिए देश की, बस सड़कें बनवा रहे हैं, करवा रहे हैं। तो उनकी गाड़ी रोकी उन्होंने, उन्होंने कहा क्या कर रहे हो? हमने कहा हम अपना सड़क बनवा रहे हैं सर, यहाँ पे ना गड्ढे बहुत थे, अब गवर्नमेंट तो पता नहीं कब करेगी, बट हमने पैसे इकट्ठे किए हैं, हम सब लोग यहाँ पे अच्छे से गार्डन भी बनवाएंगे, गेट भी लगवाएंगे। उसने कहा तुम बहुत बढ़िया काम कर रहे हो। उसने कहा लो मैं अपनी कंपनी की तरफ से तुम्हें पचास लाख रुपए का चेक दे रहा हूं, मैं अपनी कंपनी की तरफ से कितने रुपए का चेक दे रहा हूं? पचास लाख। अब सोच के बोल देना, अब ये बॉडी क्या सिर्फ इंडिविजुअल की रही या बीच में कंपनी भी आ गई? इसको बोलते हैं एओपी। ये अब किसकी एसोसिएशन है? क्या ये एसोसिएशन अब सिर्फ इंडिविजुअल की है या पर्सन की है? पर्सन, क्योंकि पर्सन इंक्लूड्स इंडिविजुअल और कंपनी आल्सो। नहीं यार ये बात समझ यार। तो जब कोई एसोसिएशन पर्सन की बनेगी, पर्सन मतलब इंडिविजुअल भी होंगे, नॉन इंडिविजुअल भी होंगे, जब वो सब मिलके काम करेंगे तो एओपी बनेगी, अगर सिर्फ इंडिविजुअल मिलके काम करेंगे तो बीओआई बनेगी। बस ये पर ध्यान दो। तो आपके एग्जाम में कंफर्म ये क्वेश्चन कई बार बन चुका है कि एओपी के अंदर क्या कंपनीज भी आती हैं, एओपी में सब आते हैं जो पर्सन की डेफिनेशन में कवर है, क्योंकि पर्सन, पर्सन की डेफिनेशन तो पढ़ रहे हैं हम, और बीओआई का मतलब सिर्फ कौन आएगा? इंडिविजुअल। तो गवर्नमेंट ने कहा एओपी और बीओआई ये भी जो होंगे आपके पर्सन वाली कैटेगरी में कवर हो जाएंगे, बस ये पर ध्यान दो। उसके बाद फिर पर्सन में कौन आएगा जी? पर्सन में फिर गवर्नमेंट कह रही है जी आपकी यहाँ पे लोकल अथॉरिटीज जो हैं ये वाली, यहाँ पे एक पॉइंट नंबर एफ और आएगा, that is local authority. Local authorities क्या होती हैं? म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ये सारी के सारी म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ये भी आपकी पर्सन में आती है। फिर लास्ट में गवर्नमेंट ने काम ही खत्म कर दिया। लास्ट में गवर्नमेंट कह रही है every artificial judicial person not falling within any of the preceding sub clause.
कोई भी आर्टिफिशियल पर्सन जो ऊपर कवर नहीं है वो भी पर्सन में आएगा। आर्टिफिशियल पर्सन मतलब जो नेचुरल ह्यूमन बीइंग नहीं है, जैसे, जैसे universities, college, school, ship, vessel, और सबसे बड़ी बात भगवान भी यहां पे आएगा। सबसे बड़ी बात भगवान भी यहां पे आएगा। बच्चा कह रहा भगवानों पर भी टैक्स है। सर भगवान ही तो पैसा कमा रहे हैं खूब। अरे सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाले कौन है? मंदिर ही तो हैं। आपको नहीं लग रहा जब अयोध्या मंदिर 22 तारीख को खुल जाएगा तो अगले दिन से ही करोड़ों रुपए की उनके पास चढ़ावा आएगा। तो जो मंदिर में लगे है वो तो विद इन 1 ईयर कवर है, क्योंकि इंडिया में लोगों की आस्था बहुत बड़ी है। अभी राम मंदिर 22 तारीख खुलने वाला है, भाई साहब ऐसे लग रहा है कि हमारे राम खुद असली में आने वाले हैं। ये कई बार ये फील आता है क्योंकि हमारा अटैचमेंट उनसे वैसा है ना। नहीं यार मेरी बात समझ में। अब सोच के बोलो, आपको नहीं पता सर 22 तारीख को लाखों की तादाद में लोग वहां पहुंचेंगे। दूसरी दिवाली है 22 तारीख को। आप देख लो कितने राम भजन डेली बेस पे आ रहे हैं, डेली बेस पे राम भजन आ रहे हैं, और भग-, मोदी जी उसको शेयर भी कर रहे हैं। और कल मोदी ने 11 दिन का व्रत भी रखा है, उन्होंने कल से 11 दिन का फास्ट रखा है, प्राण प्रतिष्ठा से पहले 11 दिन का फास्ट। तो मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि हमारे देश के जब पीएम इस तरह से काम करेंगे तो फिर सामने वाली पब्लिक को लगता है ना यार हम भी तो कुछ करना चाहिए हमें। अब जिस तरह से मंदिर बनेगा करोड़ों रुपए का वहां पे आएगा, अब करोड़ों रुपए का कलेक्शन जो आ रहा है, अब बच्चे ये बात कहते हैं सर फिर मंदिरों की इनकम तो एग्जाम्प्ट होती है, गवर्नमेंट ने कहा है मंदिरों की इनकम एग्जाम्प्ट होती है, बट तब एग्जाम्प्ट होती है अगर कुछ कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, सोच समझ के बताना। आज अयोध्या के बनने से अब होगा क्या, क्राउड जो है वो शिफ्ट होगा। आपको पता है आज से 10 साल पहले वैष्णो देवी बहुत लोग जाते थे, आज भी जाते हैं बहुत लोग, बट जब अयोध्या खुल जाएगा, द्वारका खुल जाएगा, तिरुपति बालाजी मंदिर हो गया, जगन्नाथपुरी हो गया, बनारस हो गया, मान लो काशी विश्वनाथ हो गया, तब जब इतने सारे मंदिर को डेवलप कर देंगे तो क्या वहां वैष्णो देवी के अंदर लोग उतने ही रहेंगे सेम टाइम पर या शिफ्ट हो जाएंगे? शिफ्ट हो जाएंगे ना, तो फिर सारी इंडस्ट्री ग्रो करेगी। जैसे कई बार लोग कहते हैं मंदिर खुलने से क्या हो रहा है कि इकोनॉमी डेवलपमेंट होती है, होती है सर। मंदिर खुलने से अगर आप ध्यान से चेक करो वहां पे छोटे मोटे दुकानदार, रेड़ी वाले, कितना बिजनेस उनका बढ़ जाता है, लोग काम करने लग जाते हैं वहां पे। आपको भी चेक करना वैष्णो देवी के दरबार में कितनी दुकानें लगी हुई है लाइन से, कितने खाने पीने वालों के घर नहीं चल रहे उनके। तो गरीब जनता तो आधी एक्चुअल में अब गवर्नमेंट जॉब तो दे नहीं पा रही, अब गवर्नमेंट क्या खोलेगी, मंदिर खोलेगी ना फिर। गवर्नमेंट के पास जॉब तो है नहीं, तो गवर्नमेंट ने कहा ऐसा कुछ करते हैं कि जहां भगवान बिठा देंगे वहीं लोग आएंगे, जहां लोग आएंगे तुम्हारा सामान बिकेगा, तो वहीं दुकानें खोल के बैठ जाओ। आप कभी जाओ भैरव के पास, मां वैष्णो के तरफ भैरव के मंदिर गए हो, बाहर एक पकौड़े वाला है, बाहर ही एक पकौड़े वाला, उसकी सेल इतनी आप सोच भी नहीं सकते। अब अगर वो जॉब ढूंढ रहा होता तो मैं भी उतना पैसा नहीं कमा पाता, पर एक भगवान के मंदिर खुलने से सैकड़ों लोगों को एक बार वहां पे जॉब मिल जाती है। तो सिंपल से मेरी बात, मेरी बात यह निकल के आ रही है कि भगवान भी गवर्नमेंट के लिए एक पर्सन है। अब बच्चा अगर भगवान एक पर्सन है तो क्या भगवान से टैक्स लेंगे?
अब भगवान से कैसे टैक्स लेंगे? भगवान तो सामने बैठे हैं, वो तो कुछ बोल ही नहीं रहे। हम तो कई बार बुलवाते हैं उनको, बोलो बोलो बोलो, वो नहीं बोल पाते कई बार। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, आप में से कौन कौन वैसे कभी मंदिर या कहीं पर मस्जिद कहीं पर भी गए हैं जो अपने धर्म के लोग हैं जहां पर वो होके आए हैं? सब गए हैं। अच्छा, आपने अगर कभी मंदिर में, में कभी गए हो, आपने कभी दान पात्र के अंदर पैसे चढ़ाए हैं? बिल्कुल चढ़ाए होंगे। और दान पात्र के अंदर आज तो फिर भी हम दस रुपए चढ़ा देते हैं। मेरे को अभी तक याद है कि हमने एक दो रुपए भी चढ़ाए दान पात्र के अंदर। आज से दस पंद्रह साल पहले ऐसा ही होता था, क्योंकि पैसे इतने नहीं होते थे। और आजकल जब भी हम कभी चेक करना, जब भी हम पैसे चढ़ाते हैं नॉर्मली हाथ ऐसा करके चढ़ाते हैं कि कोई देख ना ले हमने कितने चढ़ाए हैं, भगवान भी ना देख लें कि हमने कितने चढ़ाए हैं, क्योंकि हमारी फरमाइश जो भगवान के सामने है वो तो लाखों की है, चढ़ाए हमने दस रुपए हैं। अब अगर भगवान ने कहीं देख लिया दस रुपए में सौदा कर रहा है तो बड़ी दिक्कत वाली बात है, क्या पता भगवान माने ना हमारी बात, क्योंकि हमने हमने मांग ली भगवान से सीएस कि सीएस बना दे, हैं दस रुपए, तो इसलिए हम हाथ ऐसे कर लेते हैं कि भगवान देख कुछ तो डाल रहे हैं, इंस्टॉलमेंट में पे करते रहेंगे, ठीक है, अभी हमें तो सीएस बना दे। ऐसे तो तुम भगवान से ये तो मांगते हो ना कि जब तुम एक बात बताओ, जब तुम ईईटी में थे तुमने भगवान से क्या मांगा कि एक बार भगवान ईईटी पास करवा दे, एग्जीक्यूटिव तो ऐसे एग्जीक्यूटिव मैं निकाल दूंगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बस एक बार ईईटी। अब तुम एग्जीक्यूटिव में आ गए, अब तुम्हें लग रहा है भाई साहब ईईटी तो कुछ भी नहीं थी, वो तो बिल्कुल एक लॉलीपॉप था कि जो हमें पकड़ा दिया, चूसते रहो चूसते रहो, और अब हम एग्जीक्यूटिव में आ गए। अब तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है कि एक बार भगवान क्या करवा दे, एग्जीक्यूटिव क्लियर करवा दे, प्रोफेशनल तो मैं देख लूंगी। फिर तुम प्रोफेशनल में भी आ जाओगे, फिर तुम क्या बोलोगे कि एक बार भगवान सीएस बना दे उसके बाद मैं देख लूंगी। तुम सीएस बनने के बाद भी ये कहोगे एक बार भगवान जॉब दिलवा दे फिर मैं देख लूंगी। तुम जॉब लगने के बाद भी ये कहोगे एक बार भगवान इससे और ऊपर पैकेज दिलवा दे फिर मैं देख लूंगी। एक्चुअल में हमारी डिमांड कभी खत्म नहीं हो रही। आप समझ पा रहे हो? मैं नॉर्मली अपने बच्चों को एक लाइन बोलता हूं कि एक दिन मंदिर में भगवान ने मुझे ताना दिया, एक दिन मंदिर में भगवान ने मुझे ताना दिया कि हमेशा मांगने ही आते हो, कभी मिलने भी आ जाया करो। बात तो बिल्कुल सही है कि भगवान भी तो कभी ना कभी वेट कर रहा होगा कि मेरा कोई भक्त मिलने के लिए आएगा मुझसे, क्योंकि जो भी मंदिर में घुसता है हाथ पहले नीचे, हे भगवान सीएस बना दे बस, मतलब उसके दिल से कुछ ऑटोमेटिकली निकल जाता है कि ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए। कभी आप चेक करना ऐसा होता है। बट बात सही भी है, हम और किससे मांगे? बचपन में हमने यही सीखा है। और मेरी दादी ने तो आज तक कहती हैं कि बेटे जब भी तो कहीं जाता है मांग लिया कर, कि मांगने से ही मिलता है। बट मेरी थोड़ी सी सोच अलग है। मैं जब भी भगवान के मंदिर जाता हूं मैं कुछ मांगता नहीं, मैं उनको ये कहता हूं कि आप मेरे अंग संग रहना, क्योंकि आप मेरे साथ हो तो आपको पता है ना मुझे क्या चाहिए, आप दिलवाई दोगे। अब अगर एक चीज मांगूंगा फिर दूसरी मांगूंगा फिर तीसरी, तो कितनी सारी डिमांड्स होंगी। तो बेटर यह है कि आप मेरे साथ रहो और देखते रहो मुझे क्या चाहिए, मिलता रहे बस।
तो मुझे फटाफट से बोल दो, क्या भगवान भी टैक्स पे करते हैं? अच्छा, भगवान क्या खुद पे करते हैं या उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव होते होंगे? होते हैं। मैं दोबारा से उस क्वेश्चन पे आ रहा हूं। आपने दान पत्र के अंदर पैसे चढ़ाए, दान पत्र में आपने पैसे क्यों चढ़ाए? सोच के बोलना, सामने उस पुजारी को देखकर चढ़ाए या सामने जो भगवान की मूर्ति है उसको देख के चढ़ाए? आपकी श्रद्धा किसके प्रति है? पुजारी के भगवान के? तभी आपने पैसे चढ़ाए। अब दान पत्र खुल गया, दान पत्र खुला, भाई साहब पैसा ही पैसा, और इतना सारा पैसा निकला तो गवर्नमेंट ने कहा भाई साहब टैक्स लाओ। पुजारी कहता वो सामने बैठे उनसे ले लो, ये मुझे थोड़ा चढ़ाए हैं भाई, मेरे को कौन चढ़ा के जा रहा है? अगर मैं नहीं होता तो भी लोग चढ़ा जाते हैं। आज अगर मंदिर में कोई पुजारी ना हो, तुम भगवान को पैसे चढ़ाओगे नहीं चढ़ाओगे? तुम पुजारी को देख के थोड़ा जा रहे हो। अयोध्या का पुजारी कौन है, राम मंदिर का पुजारी कौन है, हमें उससे क्या लेना? वहां पे भगवान राम बैठे हैं, हमारा मतलब ये है हम भगवान राम से मिलने जा रहे हैं और उसके लिए हमने सौ रुपए चढ़ाए। तो जब दान पत्र खुला तो उसने कहा, बोला भाई साहब भगवान के लिए लोग आते हैं, हमारे लिए नहीं आते। अब गवर्नमेंट कहती सुन मेरी बात, अब अब अगर भगवान को हम पर्सन से बाहर निकाल देंगे तो ये सारी की सारी इनकम एग्जाम्प्ट हो जाएगी, फिर तो हम कभी टैक्स ले ही नहीं पाएंगे। तो गवर्नमेंट ने कहा ये भी एक पर्सन है, नो डाउट ये टैक्स पे नहीं करेंगे, इनके बिहाफ पे जो इनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, जो पुजारी है, जो ट्रस्ट है, वो टैक्स पे करेगा। बस ये पर ध्यान दो जी। और एक बात और बताऊं, अभी भी डेफिनेशन इंक्लूसिव है, जो तुम्हारे दिमाग में नहीं है। गवर्नमेंट ने कहा अगर कल वो तुम्हारे दिमाग में आ गया तो वो भी हम पर्सन में कवर कर लेंगे, क्योंकि पर्सन इंक्लूड्स है। तो अब मुझे बोलो, जो एवरी पर्सन वर्ड लिखा हुआ था, सोच के बोल देना, क्या उस पर्सन में इंडिविजुअल्स आएंगे या अब जब हमने डेफिनेशन पढ़ ली अब सब लोग आ जाएंगे? अब तुम कह सकते हो, पहले तुम नहीं बोल सकते थे, बट अब तुम आराम से कह सकते हो हर पर्सन आएगा। अगर कोई पूछ ले क्यों, तो तुम कह सकते हो 231 में पर्सन की डेफिनेशन में सब लोग आते हैं। अब सारे बच्चे बोल दो फटाफट से, 231 पर्सन की डेफिनेशन इंक्लूसिव है, एग्जॉस्टिव है? फटाफट से बोलो पर्सन में क्या आएगा? Person includes individual, HUF, company, firm, AOP, BOI, local authority और every artificial judicial person not covered in the preceding sub clause. ये सब लोग आपके पर्सन वाली कैटेगरी में कवर हो जाएंगे, बस ये पर ध्यान दो जी। क्या बात समझ में आ रही है जी? तो एक बार ऐसा करो, लिखो एक बार section number 4, charging section of income tax. एक बार पहले उसकी लैंग्वेज लिखो और सेम ऐसे ही लिखना जैसे मैंने लिखी हुई है, इत ऐसे ही बाइफर्केशन में, ऐसे ही बाइफर्केशन में।
सर एचयूएफ का कॉन्सेप्ट थोड़ा और डिटेल में समझाइए, वो फिर हमें एचयूएफ का लो पढ़ना पड़ेगा, हमारे Income Tax के लिए इतना ही जरूरी है, ठीक है ना। अब उसमें को पार्सनर होते हैं, फिर वाइफ्स होती हैं, फिर डॉटर्स होती हैं, फिर हिंदू स्कूल्स अलग-अलग होते हैं, तो बहुत डिटेल में है। I think मेरे ख्याल से आपके है लो में एचयूएफ वाला कॉन्सेप्ट नहीं? हाँ तो बस फिर क्या मेरे से क्या पूछ ले हो, किसमें, किस पेपर में है एचयूएफ वाली बात है, किसमें है? एसबीआईएल में है नालायक गुप्ता जी, एसबीआईएल में है। जीडी सर को पकड़ लेना, उनको बोलना मुझे एचयूएफ के बारे में बताओ, मैं बता देता, बट मेरे टैक्सेशन पर्पस के लिए इतना ही है, अगर मैं बताऊंगा भी तो वो एग्जाम में किसी काम का नहीं है। ठीक है प्रखर, डलवा देता हूँ। सर एचयूएफ में फैमिली का अनडिवाइडेड रहना मैंडेटरी है क्या? ऐसा नहीं होता नॉर्मली। अब जो मैं बॉक्स के अंदर बंद कर रहा हूँ वो बॉक्स के अंदर बंद कर लेना। एक तो पर्सन को बंद कर लो, टोटल इनकम सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड पूरे Income Tax का, प्रीवियस ईयर अगेन सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड, एक्सीड, और जो इतनी बड़ी लाइन लिखी है ना, exceed the maximum amount which is not chargeable to Income Tax, इसको तुम शॉर्ट में लिख सकते हो that is exemption limit, that is exemption limit. उसके बाद असेसी को बॉक्स के अंदर बंद कर लो, उसके बाद रेट्स को ब्लॉक में बंद कर लो, फाइनेंस एक्ट को ब्लॉक में बंद कर लो, for the relevant previous year, और इसके बाद ना इसके ब्रैकेट में लिख लो for the relevant previous year, और यहां पे लिख लो that is tax assessed in assessment year. जो टैक्स हमें देना होता है ना वो हमें असेसमेंट ईयर में देना होता है। कंप्यूटेशन प्रीवियस ईयर में होती है, जो हमारी इनकम होती है वो प्रीवियस ईयर की होती है, बट जो टैक्स हमें पे करना होता है वो पे करना होता है असेसमेंट ईयर में। अब ये क्या कॉन्सेप्ट है प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर, इसको भी हम देख लेंगे जी। Tax assessed in assessment year.
डन है जी। अब लिखो आगे, definition of person, definition of person under income tax act. Person की डेफिनेशन क्या है Income Tax एक्ट में? और जो मैं तुम्हें डेफिनेशन लिखवा रहा हूं पर्सन की, ध्यान रखना ये सिर्फ Income Tax एक्ट की है, जीएसटी में अलग है, ठीक है ना, कस्टम में अलग है, हर एक्ट में अलग अलग है। अभी हम पढ़ रहे हैं Income Tax, तो डेफिनेशन हम Income Tax में है, तो लिख लेना definition of person under Income Tax Act 1961। अब लिखो जी सेक्शन 231, उसके साइड में लिख लो सेक्शन 2 क्लोज नंबर 31, सेक्शन 2 क्लोज नंबर 31। नोट्स बढ़िया तरीके से बनाना, न्यू सिलेबस वाले खास तौर पे, क्योंकि उनको लिखना है पेपर में, और जो मैं लैंग्वेज लिखवा रहा हूं वैसे सेम लिख के आनी है आपको, ठीक है जी। तो लिखो 231। अब लिखो जी person includes, person includes an individual. सबसे पहले मैं लिखो एन इंडिविजुअल, और इंक्लूड्स के ऊपर लिख लो that is inclusive definition, inclusive definition, ठीक है। इंक्लूसिव डेफिनेशन का मतलब क्या है कि पर्सन में ये भी आएगा, ये ही आएगा नहीं, पर्सन में ये भी आएगा, ठीक है जी। P E R S O N, person में ये भी आएगा, पर्सन में ये भी आएगा, ठीक है। अब लिखो एन इंडिविजुअल, इंडिविजुअल के ब्रैकेट में लिखो मेल फीमेल, मेल फीमेल, उसके बाद मैरिड अनमैरिड, उसके बाद क्या कह रहे हो, हैं, ट्रांसजेंडर आएंगे नहीं आएंगे? क्यों आएंगे, बिल्कुल आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, इंडिविजुअल तो है ना वो, हाँ तो बस ट्रांसजेंडर भी बिल्कुल आएंगे जी। मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड। अच्छा अब ये इसलिए कह रहे हो कि मैंने मेल फीमेल लिखा, ओ अब मैं क्या लिखूं इसमें, बोथ मेल फीमेल, अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर कह सकते हैं, ऐसा ही तो होते हैं मेरे ख्याल से, अर्धनारीश्वर तो अलग होता है, चलो बट ट्रांसजेंडर भी आएंगे, ठीक है ना, वो भी इंडिविजुअल तो है ही है, ठीक है, हाँ जी।
अब बच्चा ये बात कह रहा है सर जैसे मान लो पेट्स के नाम से कोई इनकम कमा रहा है तो क्या पेट्स भी यहाँ पे कवर होंगे? भाई अगर मान लो मैं यहाँ मान लो पर्सन इंक्लूड, पहली बात तो वो इंडिविजुअल है या नहीं है? अच्छा इंडिविजुअल मतलब होता है नेचुरल ह्यूमन बीइंग। पहले समझो इंडिविजुअल का मतलब क्या है। इंडिविजुअल कौन, कौन होते हैं? नेचुरल ह्यूमन बीइंग। तो क्या वो पेट्स नेचुरल ह्यूमन बीइंग में आएंगे नहीं आएंगे? क्या वो ह्यूमन बीइंग है या नहीं है? नहीं है। बट क्या पर्सन की डेफिनेशन मींस है या इंक्लूड्स है? तो इंक्लूड्स में आ जाएंगे, ठीक है ना। तो अगर आप ये जैसे मान लो कोई कहता नहीं मैं हॉर्स से इनकम कमा रहा हूं, अब हॉर्स की रेसिंग है तो मैंने इनकम नहीं कमाई, हॉर्स ने कमाई, तो मैं टैक्स पे नहीं करूंगा। तो गवर्नमेंट ने कहा भाई हमने इंक्लूड्स लिखा है क्योंकि हमें पता तुम्हारी सोच कहां जा सकती है, मतलब कुछ भी हो सकता है ना, तुम कल ये कह दो ये इनकम कमा रहा है मैं तो कमा ही नहीं रहा, तो गवर्नमेंट ने कहा इंक्लूड्स है। इंक्लूड्स का मतलब होता है ये भी आएंगे, हमने सिर्फ एग्जाम्पल दिए हैं, एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है। तो जहां से भी तुम इनकम कमा सकते हो ना वो पर्सन वाली कैटेगरी में कवर हो सकता है। सिंपल सा फंडा ये है बस, गवर्नमेंट को टैक्स चाहिए, ठीक है जी। तो लिखो मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड, उसके बाद फिर आपका minor major Indian citizen foreign citizen resident non resident etcetera, सब लोग यहां पे आ जाएंगे जी। सर क्या ये आपके बर्थडे की पिक है? जी ये मेरे बर्थडे की पिक है, ठीक है जी। तो ये सारे के सारे इंडिविजुअल वाली कैटेगरी में यहाँ पे कवर हो जाएंगे। आगे लिखो फिर अब Hindu undivided family H F, H F के ब्रैकेट में एक लाइन लिख लो, all families can create HUF, all families can create HUF except Muslim and Christian families, except Muslim and Christian families. Muslim family and Christian family can not create HUF. हाँ मतलब वैसे उन्होंने बाहर स्पेसिफिकली बाहर ही निकाला हुआ, बट ये दोनों तो स्पेसिफिकली बाहर ही हैं, ठीक है जी। तो Muslim and Christian family can not create HUF. आगे लिखो कंपनी, कंपनी के अंदर इंडियन फॉरेन बोथ, कंपनी में लिख दो domestic company and foreign company, domestic company foreign company, ये दोनों कंपनी यहां पे कवर होंगी जी। जब आपके एग्जाम में डेफिनेशन बनेगी पर्सन की, मेनली न्यू सिलेबस की बात मैं कर रहा हूं, तो आपको ये सारी बातें ब्रैकेट में लिख के आनी पड़ेंगी जो मैं तुम्हें लिखवा रहा हूं, ठीक है ना। उसके बाद अगला फिर यहां पे आ रहा है जी फर्म, फर्म के ब्रैकेट में लिखो इंक्लूड्स एलएलपी, इंक्लूड्स एलएलपी। फिर लिखो एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल, इसके नीचे लिखो एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। इसको आप शॉर्ट में कह सकते हो एओपी और बीओआई, ठीक है। तो जब भी मैं एओपी बीओआई बोलूंगा ना तो समझ जाना मैं इसकी बात कर रहा हूं, एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल जी। अब एओपी और बीओआई के ऊपर एक स्टार बनाओ, एओपी और बीओआई के ऊपर एक स्टार बनाओ, उसमें लिखो AOP, AOP includes, AOP includes individual and other than individual. AOP includes individual and other than individual. उसमें इंडिविजुअल्स भी आएंगे और अदर देन इंडिविजुअल्स भी आएंगे, ठीक है। बीओआई के ब्रैकेट में लिखो BOI includes only individual, BOI includes only individual, ठीक है। अब आगे एफ लिखो, एफ में लिखो local authority, local authority, local authority के ब्रैकेट में लिख लेना म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एटसेट्रा। आपने सुना होगा एमसीडी, सुना है ना आपने एमसीडी, तो वो लोकल अथॉरिटीज में आती हैं, ठीक है। आपने सुना होगा ना एमसीडी के इलेक्शन, अभी केजरीवाल जो जीते हैं दिल्ली में एमसीडी के इलेक्शन हुए थे, तो वो लोकल अथॉरिटीज है। तो म्युनिसिपल, म्युनिसिपैलिटी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। फिर एफ के बाद लिखो जी, जी आता है ना एफ के बाद, A B C D E F G, हाँ लिखो फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी, जो आपकी कोऑपरेटिव सोसाइटीज होती हैं वो भी आपकी पर्सन में कवर होती हैं, ठीक है जी। अब फिर लिखो जी के बाद एच, एच में लिखो every artificial judicial person, every artificial judicial person not falling within any of the preceding sub clause. कोई भी आर्टिफिशियल पर्सन ऊपर कवर नहीं है। ब्रैकेट में लिख सकते हो आप यहां पे, मान लो यूनिवर्सिटी, कॉलेज, शिप, vessel etcetera. University, college, ship, vessel etcetera. God लिखना हो तो लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है जी। तो ये सब जो है ये आपके इस वाली कैटेगरी में कवर हो जाएंगे। तो अब जाके पर्सन की डेफिनेशन हमारी खत्म हो जाती है कि पर्सन में कौन कौन आएगा जी, ठीक है जी। University, college, ship, vessel etcetera. अब एक बार सारे बच्चे, लाइव वाले बच्चे भी, हाँ जी हेलो, लाइव वाले बच्चे भी एक बार फटाफट से चैट बॉक्स में लिखेंगे, आप भी सब लिखोगे। अभी हमने क्या कंप्लीट किया, किसकी डेफिनेशन हमने कंप्लीट किया है, पर्सन। अब पहले मेरे को बताओ पर्सन की डेफिनेशन जानना क्यों जरूरी है, बोलते रहो ये जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि इस पे कौन सा सेक्शन लगेगा, फोर। जिस पे फोर लगेगा उस पे क्या लगेगा, एक्ट। तो ये जानना जरूरी है कि पर्सन में कौन आएगा, ठीक है ना। इसके बिना हम सेक्शन फोर लगा ही नहीं सकते। अब बताओ पर्सन में कौन कौन आएगा। पर्सन की डेफिनेशन इंक्लूसिव है, एग्जॉस्टिव है? इंक्लूसिव। क्या लिखा है, पर्सन इंक्लूड्स, क्या क्या आएगा, individual, HUF, company, firm, AOP, BOI, local authority, cooperative society और एवरी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, ये आपके सब निकल के आ रही है जी, ठीक है जी। सर आईसीएसआई क्या पॉइंट नंबर एच के अंदर आएगी? यस। आईसीएआई हो गया, आईसीएसआई हो गया, आईसीडब्ल्यूआई हो गया, सब आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन जो ऊपर कवर नहीं है वो सब यहाँ पे आएंगे। बट यहाँ पे कंपनी कवर नहीं होगी क्योंकि कंपनी ऑलरेडी ऊपर कवर हो चुकी है, कंपनी ऑलरेडी ऊपर कवर हो चुकी है। जो ऊपर कवर हो, उसने बोला ना कि कोई भी आर्टिफिशियल पर्सन जो ऊपर कवर नहीं है, अगर कोई आर्टिफिशियल पर्सन ने ऊपर कवर कर लिया तो फिर वो यहां पे कवर नहीं होगा, उसको छोड़ के अगर कोई आर्टिफिशियल पर्सन है वो सब यहां पे कवर हो जाएंगे, बस ये पर ध्यान दो जी। तो ये हमारी पर्सन की डेफिनेशन है। अब एक बार वापस आ जाओ सेक्शन नंबर फोर के ऊपर। अब सेक्शन नंबर फोर दोबारा से एक बार पढ़ते हैं, बताओ जी सेक्शन नंबर फोर की पहली लाइन क्या थी, एवरी, ये एक्ट किस पे लगेगा, इंडिविजुअल पे, एचयूएफ पे, कंपनी पे या हर पर्सन पे? हर पर्सन पे लगेगा। हर पर्सन, पर्सन की डेफिनेशन टू थर्टी वन, टू थर्टी वन में इंडिविजुअल या सब लोग आते हैं, तो एक्ट किस पे लग रहा है, सब पर्सन पे, ये बात ध्यान दो। अब उसने बोला कि income tax act every person पे लगेगा, बट हर पर्सन की किस पे लगेगा, टोटल इनकम। अब पूरी क्लास मेरी डिवोटेड है इस वर्ड के ऊपर, ये टोटल इनकम क्या है। आपको मैं एक बात पूछना चाहता हूं, अगर मैं तुमसे पूछूं Income Tax कैसे निकलेगा, बता सकते हो? अगर तुम्हें टैक्स निकालना है ये बता दो, मैं तुम्हें क्या बता दूं कि तुम टैक्स निकाल के बता दो। नहीं, नॉर्मल बात करो, ये टोटल टोटल छोड़ो, तुम पहली क्लास है तुम्हारी टैक्स की, मैं तुम्हें क्या ऐसा बता दूं कि तुम मुझे टैक्स निकाल के बता दो। एक तो इनकम और एक रेट, बस। नहीं यार ये बात समझ यार भाई, अगर मैं तुम्हें इनकम बता दूं और साथ में रेट बता दूं तो इनकम को रेट से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या निकल के आएगा, टैक्स। सिंपल ना, रेट जानने मुश्किल नहीं है। सबसे बड़ा फंडा इनकम निकालने का है।
रेट में क्या है, रेट तो पता ही होंगे, सिंपल है, पांच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह लगेगा, कहीं बीस लगेगा, तो वो तो हम कैलकुलेटर पे कैलकुलेट कर लेंगे। मेन मुद्दा ये निकल के आ रहा है कि इनकम कैसे निकालनी है। तो गवर्नमेंट ने कहा पहली बात तो ये सुनो कि Income Tax एक्ट जो है ना वो हर पर्सन पे लगेगा, बट हर पर्सन की टोटल इनकम पे लगेगा। तो क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है how to compute total income, कि अगर किसी पर्सन की टोटल इनकम निकालनी है तो वो हमें कैसे निकालनी है। अब सारे बच्चे यहां पे ध्यान दो, अब बस मेन गेम पूरी मेरी टोटल इनकम पे है, ये समझ लेना। न्यू सिलेबस में साठ नंबर में कुछ नहीं आना, यही आना है। ओल्ड सिलेबस में पचास नंबर में कुछ नहीं आना, यही आना है, टोटल इनकम। और तुम हर क्वेश्चन में यही गलती कर रहे हो, तुमसे टोटल इनकम नहीं निकल पा रही। जो बड़े बड़े क्वेश्चंस आएंगे वो क्या बोलेगा, टैक्स निकालो, तो भाई टैक्स से पहले क्या निकलेगी, इनकम। तो इनकम निकालनी तो पहले आती हो। तो how to compute total income, ये आज की क्लास का और पूरे Income Tax की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट मैटर है, how to compute total income. मेरे कुछ क्वेश्चंस आप मुझे आंसर देना पहले। टोटल इनकम से पहले एक वर्ड निकल के आ रहा है इनकम। इनकम क्या है? टोटल इनकम तो बात का मैटर है, पहला क्वेश्चन आ रहा है इनकम क्या है। मैं आपसे एक बात पूछता हूं जी, एक पर्सन इनकम कहां से कमाएगा? उसके लिमिटेड सोर्स हैं या अनलिमिटेड सोर्स हैं? मैं इनकम कहां से कमा सकता हूं बताओ? इसके इनकम के कमाने के लिमिटेड सोर्स होंगे, अनलिमिटेड? इनकम कहीं से भी कमा सकता हूं। आप मेरे को कुछ इनकम के नाम बताओ, कहां कहां से कमा सकते हो बताओ। चलो सैलरी और रेंट हो गया, इंटरेस्ट हो गया, डिविडेंड हो गया, है बिजनेस हो गया, है और बस यहीं से इनकम कमा सकते हो। और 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 इंटरेस्ट हो गया, लॉटरी की इनकम हो गया, सट्टा, ये भी इनकम कमा सकते हो तुम, यस या नो? रेंटल इनकम, गिफ्ट हो गया, बच्चे ने बोल दिया गिफ्ट की इनकम हो गई। और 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 बच्चे ने बोला सर मैंने कोई एसेट बेच दी, वहां से मुझे प्रॉफिट आ गया, profit on sale of asset हो गया। तुम प्रोफेशन कैरी कर रहे हो, तुम्हें प्रोफेशन से इनकम आ रही है, वो इनकम हो गया, यस या नो? तुम्हें कहीं से बेनिफिट मिल गया, फॉर एग्जांपल मान लो, अ, आपका अलाउंसेस हो गए, परक्विजिट्स हो गए, तो ये जो मिलते हैं तो ये भी सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है, सोर्स ऑफ इनकम लिमिटेड नहीं है, इनकम तुम कहीं से भी कमा सकते हो यार। आपको मैं सिंपल सा एग्जांपल लेके देता हूं कि अगर मान लो मैं कहीं जा रहा हूं, मुझे सड़क पर गिरा हुआ पांच सौ रुपए का नोट मिल गया, मैंने उठा के वो जेब में डाल लिया, ये मेरी इनकम है। मेरी जेब में जीरो रुपए थे, पांच सौ रुपए जेब में आ गए, तो इनकम ही तो हो गई ना भाई। तो सोर्स ऑफ इनकम जो है ना वो अनलिमिटेड है।
तो पहली बात तो ये समझो, एक पर्सन Income Tax में इनकम कमाएगा कहां से, उसके अनलिमिटेड सोर्स है। बट एक बात मेरे को बताना, अगर इतने सारे सोर्स इनकम के आने के हैं, और अगर इतने सारे सोर्स अगर इनकम के आने के हैं, अगर मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट भी अनलिमिटेड जगह पर कर दूं तो फिर तो मैं टैक्स निकाल ही नहीं पाऊंगा, फिर तो सारा रायता फैल जाएगा। सिंपल सी बात है ना। सोचो Income Tax कैसे बना। गवर्नमेंट ने कहा हाँ भाई इनकम कमाई कहां से है, मैं कहा ये सब जगह से इनकम कमाई है। तो गवर्नमेंट ने कहा ला टैक्स पे कर, मैं कहा निकाल लो, निकालो इनकम। भाई साहब 100 जगह से मैंने इनकम कमाई है तो मैं तो यही कैलकुलेट करता रह जाऊंगा कि 100 इनकम पर टैक्स कैसे लगना है। तो गवर्नमेंट ने कहा यह तो बड़ी कलेश वाली बात है, अब क्या करें। तो गवर्नमेंट ने कहा सुन भाई, अब हम एक लाइन लिखने जा रहे हैं Income Tax में, एक सेक्शन 14 बना रहे हैं। क्या लेकर आए सेक्शन नंबर, सेक्शन 14 की हेडिंग दी गई हेड्स ऑफ इनकम। सेक्शन 14 की हेडिंग क्या दी गई, हेड्स ऑफ इनकम। मतलब अब सुनो गवर्नमेंट क्या कह रही है कि कोई भी पर्सन इनकम कहां से कमाएगा इसके अनलिमिटेड सोर्स हैं, उस, उसके ऊपर हम प्रोहिबिशन नहीं लगा रहे, उसके ऊपर कोई हम रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा रहे। कोई भी पर्सन इनकम कहां से कमाएगा उसके अनलिमिटेड सोर्स है, बट कमाने के बाद इनकम जाएगी कहां पर, उसके लिमिटेड सोर्स है, 5 हेड है। मैं इसलिए कह रहा हूं सर तुम्हें बहुत सुनने को मिलेगा, इनकम के कमाने के 5 सोर्स हैं, इनकम के जाने के 5 सोर्स हैं। तुम 5 सोर्स में इनकम को बांध कह सकते हो? वो तो गवर्नमेंट ने 5 हेड बनाया जहां पर इनकम जा रही है, कमा तुम कहीं से भी सकते हो ना। तो गवर्नमेंट ने कहा भाई तुम इंटरेस्ट कमाओ, डिविडेंड कमाओ, रॉयल्टी कमाओ, गिफ्ट कमाओ, कहीं भी तुम सैलरी लो, अलाउंस लो, परक्यूजिट लो, बिजनेस करो, प्रोफेशन करो, कुछ भी करो, इनकम तो जहां मर्जी से कमाओ, बट जहां से भी तुम इनकम कमाओगे ना, जब तुम्हें इनकम घेरनी है तो बस इन 5 हेड में घेरना, क्योंकि हम ज्यादा रायता नहीं फैला सकते, हमें उसको समेटना भी है। अब समेटने के लिए एक लिमिट रखनी पड़ेगी। और एक जमाने में Income Tax में 6 हेड होते थे, एक जमाने में Income Tax में 6 हेड होते थे, उस छठे हेड को भी खत्म करके 5 हेड बनाए गए। और 5 हेड है वो कौन कौन से हैं? गवर्नमेंट ने कहा या तो तेरी इनकम जाएगी सैलरी हेड में, या हाउस प्रॉपर्टी, या पीजीबीपी, या कैपिटल गेन, और एक और बना अदर सोर्स। सारे बच्चों को एक बार दोबारा बोलेंगे, ये इनकम के आने के सोर्स हैं या जाने के सोर्स हैं? आज की कम्युनिटी का क्वेश्चन है मेरा ये यूट्यूब पे, और मैं तुम्हें फिर दिखाऊंगा कि बच्चे फिर 40% गलत आंसर देंगे। मैं यूट्यूब पे क्वेश्चन डालूंगा, income arising from how many sources, 5 sources, unlimited sources, 2 sources, 1 sources. बच्चा पता क्या बोलेगा? 5 सोर्स। उनके दिमाग में 5 हेड सोर्स हैं, 5 हेड सोर्स नहीं है।
पांच हेड सोर्स नहीं है, पांच हेड तो है इनकम डिस्ट्रीब्यूट कहां करनी है। आने के तो सोर्स अनलिमिटेड है, आने के सोर्स नहीं तुम मान सकते, आ तो कहीं से भी सकती है, बट जाएगी कहां पर, उसके पांच हेड है। अब सारे बच्चे बोल दो कितने हेड निकल के आए, दोबारा से बोलो। पहला salary, house property, PGBP, capital gain, other source. दोबारा से बोलो फटाफट से, सैलरी, कैपिटल गेन। सर ये एनर्जी होनी चाहिए क्योंकि पांच हेड ही पूरे Income Tax की जान है, पांच हेड ही पूरे Income Tax की जान है बस। अगर ये पांच हेड हो गए Income Tax हमारा खत्म। पूछ लेना बच्चों से बाहर, उनको ये पांच हेड ही समझ में नहीं आ रहे। बच्चा पता क्या पूछता है, सर पांच हेड छोड़ के अगर मैं कुछ Income Tax में करके जाऊं तो क्या मैं पास हो जाऊंगा? मैं कहा हो जाएगा, मे बी छह महीने बाद हो जाए, या उससे छह महीने बाद हो जाए, या उससे छह महीने बाद, मैं कंफर्म नहीं कह सकता। एक बच्चे ने कमाल तो तब कर दिया, एक बच्चा कहता है सर कुछ ऐसा तरीका बताओ कि बिना पढ़े ही पास हो जाऊं। मैं कहा दो तरीके हैं उसके, बताऊं आपको। पहला तरीका कि आप अपने उस पे लिख लो, पेपर पे लिखो कि सीएस में मेरे एग्जाम है जून 24, मैं पास हो गया, बस इसको देखते रहो। बच्चा कह रहा इससे तो कुछ नहीं होगा, मैं भी वही कह रहा हूं कुछ नहीं होगा इससे। दूसरा तरीका है सो जाओ, सपने में पास हो जाओ फिर, क्योंकि रियलिटी में पास होना तो मेहनत करनी पड़ेगी। तो मतलब कई बार बच्चा ऐसा क्वेश्चन पूछता है कि सर पीजीबीपी छोड़ जाऊं, कैपिटल गेन छोड़ जाऊं, चलेगा? भाई चल तो, तो भी जाएगा जब तू बिना पढ़े भी जाएगा। चलने में क्या है, चल तो रही है, तूने पास होना है या नहीं होना तो ये बता, चाहता क्या जिंदगी से? अगर चाहता पास होना है तो भाई 100% सिलेबस खत्म करना पड़ेगा। तू चाहता कि मैं ट्राई करना चाहता हूं तो भैया फिर ट्राई तो बिना पढ़े भी कर ले। तो मैं आज आपको कह रहा हूं, और मैं Income Tax यहां पे स्टार्ट ही पहले इसलिए करा रहा हूं क्योंकि Income Tax थोड़ा सा लेंदी है और Income Tax थोड़ा सा टेक्निकल है। अगर हम पहले कर लेंगे रिवीजन का टाइम थोड़ा ज्यादा मिलेगा आपको, क्योंकि जितना जल्दी खत्म होगा उतना जल्दी रिवाइज, रिवाइज करोगे ना, और जितनी बार रिवाइज करोगे उतने बढ़िया क्वेश्चन नंबर आएंगे आपके। तो सिंपल सी बात यह निकल कह रहे कि इनकम के द्वारा बोलूंगा, इनकम के आने के सोर्स कितने हैं? आवाज नहीं आ रही। जाने के, आने के, जाने के, आने के, जाने के, जाने के, फिर अनलिमिटेड। जाने के, जाने के, जाने के, जाने के, आने के, जाने के, आने के, जाने के, जाने के, ज-, आ, हाँ, एक बार दोबारा से। बच्चा कह रहा समझ में आ रहा है नहीं आ रहा ये नहीं पता, मजा बहुत आ रहा है, आने जाने में ना मजा बहुत आ रहा है। ये एक बढ़िया तरीका है।
चलो एक बार दोबारा से, ठीक है, सुनना मेरे वर्डों पे जाना। हाँ अभिषेक मूंगफली और मतलब बोल दिया, ठीक है। ओ माय गॉड, बच्चा कह रहा पहले मूंगफली ले आओ। हाँ नहीं, दोबारा से एक बार फिर दोबारा से। इनकम के आने के सोर्स कितने हैं? आने के, आने के, आने के, जाने के, आने के, आने के, जाने के, जाने के, जाने के, आने के, आने के, जाने के, आने के, अनलिमिटेड। ओ माय गॉड, समझ में आ गया जी? तो अगर कोई पूछ ले कि आपसे इनकम आएगी कहां कहां से, तो क्या बोलोगे? अनलिमिटेड सोर्स। और जाएगी कहां पर? अब उनके नाम बोल दो कौन कौन से हैं? Salary, house property, PGBP, capital gain. Come on, पहला क्या है? Salary, house property, PGBP, capital gain. ये आने के सोर्स है, जाने के सोर्स है। एक बच्चे ने वही क्वेश्चन पूछा कि सर छठे हेड का नाम क्या था? जो पांच हेड एग्जाम में वो नहीं करने, कह रहा पहले छठे का नाम बताओ, था भी या नहीं था। तो छठे हेड का नाम था इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज। आप अगर सर्च करोगे गूगल पे आपको मिल जाएगा इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, छठा हेड था। उसकी हत्या करके उसकी आत्मा जो है उन्होंने वो अदर सोर्स में डाल दी। तो आज जो सिक्योरिटी का इंटरेस्ट है वो अदर सोर्स में टैक्सेबल होता है। और आपको मैं दिखाऊंगा अभी, अभी दो मिनट के बाद ही दिखा दूंगा कि देखो आप खुद कहोगे हाँ सर कुछ तो था। ये क्लियर हो गया जी? अब मैंने क्या बोला, इनकम हमें डिस्ट्रीब्यूट करनी है पांच हेड में। सबसे पहला इनकम जानी है सैलरी में, हाउस प्रॉपर्टी में, पीजीबीपी में, कैपिटल गेन में, अदर सोर्स में। सैलरी हेड में इनकम जो टैक्सेबल होगी सेक्शन नंबर 15 से लेके 17 तक, सिर्फ तीन सेक्शन है सैलरी के, बट ये तीनों ही हमें बता देंगे तीनों में क्या है। उसके बाद सेक्शन नंबर 22 से लेकर 27 तक जो सेक्शंस हैं वो हाउस प्रॉपर्टी के हैं। 28 से लेकर सेक्शन 44 डीबी तक ये सेक्शन पीजीबी के हैं। फिर 45 से लेकर 55 कैपिटल ए तक सेक्शन कैपिटल गेन के हैं। 56 से लेकर 59 तक के सेक्शन आपके अदर सोर्स के हैं। सारे बच्चे बोलना, क्या इस सीक्वेंस में कुछ मिस लग रहा है तुम्हें? पहले बोला 15 से 17, फिर 17 के बाद क्या आ रहा है 22, बीच में कुछ मिस है क्या? 18 से 21 यही छठा हेड था जो डिलीट हो चुका है, और ये एक्ट में ही सेक्शन नहीं है, ये मत कहना हमारे सिलेबस में नहीं है, ये एक्ट में ही खत्म हो चुके हैं। तो 18 से 21 तक के सेक्शन ये छठा हेड था जो इसकी हत्या कर दी है, इसकी आत्मा अदर सोर्स के अंदर है। तो टोटल मिला के हमारे फाइव हेड्स ऑफ इनकम निकल के आ रहे हैं, salary, house property, PGP, capital gain. अब मैं तुम्हें बार बार ये क्यों याद करवा रहा हूं, उसका रीजन है। आप में से किस किस ने थोड़ा बहुत अकाउंट्स पढ़ा हुआ है? थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं कह रहा, थोड़ा बहुत अकाउंट्स पढ़ा हुआ है, सबने पढ़ा है। अच्छा, अकाउंट्स में याद है वो गोल्डन रूल होते थे, गोल्डन रूल, गोल्डन रूल कौन कौन से होते थे?
नहीं नहीं वो नहीं होते थे रियल पर्सनल नॉमिनल, उसको नहीं बोलते थे गोल्डन रूल। नहीं मतलब थे, थे ना ऐसे कुछ रूल, रियल पर्सनल और रियल अकाउंट का रूल क्या बोलता था? है debit what's comes in, credit what's goes out. Personal debit the receiver, credit the nominal क्या बोलता था? Debit all the expenditure and losses, credit all the income and. और ये तुम्हें अकाउंट्स के मास्टर जी ने बताया होगा कि जो भी तुम अकाउंट्स के अंदर पी एंड एल बनाते हो वो एज पर नॉमिनल अकाउंट बनता है, ये बताया था। और उन्होंने ये भी बताया होगा कि बेटे पी एंड एल में ना सारे के सारे खर्चे डेबिट होते हैं और सारी इनकम क्या होती है, यही करते हो तुम। अब जो तुम अकाउंट्स में करते हो और जो Income Tax में करना है, Income Tax और अकाउंट्स में 36 का आंकड़ा है। पहले आज सुन लो मेरी बात ना, अकाउंट्स वाले सर को ये बोलना कि आप गलत पढ़ा रहे हो, ना मुझे ये बोलना, क्योंकि वो तुम्हें पढ़ाते हैं एज पर कंपनीज एक्ट। याद करो कंपनीज एक्ट का शेड्यूल 3, उसके बेस पर तुम पी एंड एल अकाउंट बनाते हो। यहां पे Income Tax एक्ट चलता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, आपने अकाउंट्स में बहुत बार यहां पे डेबिट किया होगा, यस बोल देना प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स किया है ना, Income Tax में नहीं होता। अकाउंट्स में डेप्रिसिएशन एसएलएम मेथड से भी होता है, Income Tax में नहीं होता। अकाउंट्स में काफी सारे खर्चे पेबल बेस पर डेबिट होते हैं, Income Tax में नहीं होते। तो Income Tax की दुनिया अलग है, इसको अकाउंट से कंपेयर मत करना। जो तुमने अकाउंट्स के अंदर पढ़ लिया वो पढ़ लिया, वो एज पर कंपनीज एक्ट पढ़ा, यहां पर जो पढ़ रहे हो वो एज पर Income Tax एक्ट पढ़ रहे हो। अकाउंट्स वाले तो ये भी कहते हैं कि सारे खर्चे डेबिट कर दो, सारी इनकम क्रेडिट कर दो, ये कोई बात बनी? मतलब कोई भी खर्चा डेबिट कर दूं और कोई भी इनकम क्रेडिट कर दूं। Income Tax वाले कहते हैं भैया क्या कर रहे हो, हमारे Income Tax में इनकम कहां जाएगी उसके 5 हेड हैं, अकाउंट्स में कोई 5 हेड नहीं है। पढ़े आपने कभी अकाउंट्स के अंदर 5 हेड? आज तक आपने कभी अकाउंट्स पढ़ा, कभी उन, उनके मास्टर जी ने बोला बेटे 5 हेड में इनकम डिवाइड करो? क्यों नहीं बोला? क्योंकि वहां होते ही नहीं है। वहां उनका फंडा ही सेम है, सारी इनकम क्रेडिट, सारे खर्चे डेबिट। इनकम कहां से आई वो मैटर ही नहीं करती सर। आपको भी चेक करना, उनके क्रेडिट साइड में गिफ्ट वाली इनकम भी होती है, डिविडेंड वाली इनकम भी होती है, इंटरेस्ट वाली इनकम भी होती है। क्या कमाल की बात है, सारी की सारी इनकम तुम एक जगह पर डाल रहे हो। और जो अकाउंट्स में तुम पी एंड एल बनाते हो वो पी एंड एल कभी Income Tax में नहीं चलता। जब भी तुम टैक्स पे करते हो हमेशा तुम्हें पी एंड एल अलग से बनाना होता है। अकाउंट्स वाला पी एंड एल हमारे Income Tax में किसी काम का नहीं होता, क्योंकि तुमने बहुत सारे खर्चे ऐसे उसमें डेबिट किए हुए हैं जो Income Tax में डेबिट होने ही नहीं चाहिए थे। बहुत सारी इनकम तुमने ऐसी क्रेडिट की हुई है जो Income Tax में होनी ही नहीं चाहिए थी। तो क्या फिल्टर करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा? यस, इसीलिए Income Tax में अलग से पी एंड एल बनता है, इसके 5 हेड होते हैं।
तो Income Tax में इनकम डिस्ट्रीब्यूट करनी है पांच हेड में। कौन कौन से हेड है? Salary, house property, PGP, capital gain. और बच्चा कह रहा समझ में आ गया, समझ में आ गया, बट ये बताओ इस हेड में अब कौन कौन सी इनकम जाती है? भाई कैसे पता लगेगा कौन सी इनकम सैलरी की, कौन सी इनकम हाउस प्रॉपर्टी? हमने तो आज तक कभी पढ़ा ही नहीं, हमने तो अकाउंट्स के अंदर पढ़ा है, वहां तो अच्छा होता बल्कि सारी की सारी इनकम क्रेडिट कर देते हैं। तो अब हमें कैसे पता लगेगा इन पांच हेड में कौन सी इनकम जानी है? मैं तुमसे पूछता हूं, मैं तुमसे पूछता हूं एक बात मेरे को बताओ, एग्जाम्पल के लिए मैं चलो अपना एग्जाम्पल देता हूं आपको। सन 2013, 17 जुलाई 2013 जिस दिन मैं सीए बना, तो 17 जुलाई को मेरा रिजल्ट आया, 2013 की बात मैं कर रहा हूं, और आज मेरे को सीए बने अप्रोक्सीमेट, अ, 13 और 24, मतलब अब मेरे को 11 साल होने वाले हैं। अभी जनवरी है ना, तो जुलाई में मेरे को 11 साल मेरे को हो जाएंगे सीए बने हुए। और टाइम कैसे बीत गया कई बार मुझे खुद ही पता लगता, 11 साल मेरे को सीए बने हो गए, ऐसा लगता है कल की बात थी, टाइम बहुत जल्दी बीत जाता है। तो 11 साल मेरे को सीए बने हो गए। तो जब मैं सीए बना ना, जब मैं सीए बना तो आपको पता है एक प्लेसमेंट होती है, कैंपस प्लेसमेंट। किस किस को पता है सीएस आईसीएसआई भी कैंपस प्लेसमेंट करवाता है, और किस किस को नहीं पता? तो मैं बता रहा हूं, जब तुम सीएस बन जाओगे, तुम्हारे सीएस बनने के बाद कैंपस प्लेसमेंट होगी। कैंपस प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है कि तुम्हें कहीं इंटरव्यू देने नहीं जाना, आईसीएसआई तुम्हारा इंटरव्यू खुद कंडक्ट करवाएगा। उनका एक पैनल होता है, वहां पे बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज आती हैं और जिसका उस प्लेसमेंट में ज्वाइनिंग हो जाती है उनको अच्छा पैकेज मिलता है, क्योंकि काफी अच्छी कंपनी आती है, कम से कम 15 लाख, 20 लाख, 40 लाख तक का पैकेज भी कैंपस प्लेसमेंट के अंदर मिलता है। अगर बाहर ढूंढने जाओगे बाहर थोड़ा सा कम मिलेगा, कैंपस के अंदर अगर हो गया तो अच्छी बात है। सर कैंपस में क्या मिल जाती है सबको? सबको नहीं मिलती। नॉर्मली वो रैंक होल्डर पकड़ लेते हैं, जिनका एक्सपीरियंस अच्छा है, जिन्होंने ट्रेनिंग अच्छे से की है वो पकड़ लेते हैं। अब सारे सीएस तो कैंपस प्लेसमेंट में हायर नहीं हो सकते ना, उनको बाहर भी थोड़ा बहुत घूमना पड़ेगा। सेम सीए के अंदर भी होता है, ऐसा नहीं है कि सीएस में, सेम सीए के अंदर भी होता है। हमारा कैंपस प्लेसमेंट हुआ, कैंपस प्लेसमेंट हुआ तो मेरे दोस्तों ने बोला कि भाई ये कैंपस प्लेसमेंट हो रहा है, आपको मैं रियल केस बता रहा हूं अभी, अभी मेरी स्टोरी बनी हुई नहीं है, अभी बनी हुई स्टोरी आगे आएगी। तो उसने कहा कैंपस प्लेसमेंट हो रहा है, इंटरव्यू के लिए भर दे। मेरा स्टार्टिंग से ही था, मेरा स्टार्टिंग जब मैं सीए कर रहा था तब से मेरा था कि मेरे को जॉब नहीं करनी, क्योंकि मैं सीए क्यों कर रहा हूं मैं बिलीव में मुझे खुद भी नहीं पता था। बस एक रीजन था मेरे पास सीए करने का कि मुझे उस आदमी को गलत प्रूफ करना है जिसने मेरे मम्मी के दिमाग में डाउट डाल दिया था कि मैं सीए नहीं बन सकता।
आगे क्या करना मुझे नहीं पता था, क्योंकि मेरे फादर बिजनेसमैन, मेरे फादर की दुकान, मैं मेरा दुकान में इंटरेस्ट था, मैं दुकान के ऊपर खूब बैठता था और मैं को ये था मैं दुकानदार ही बनूंगा, मेरे को उसमें मजा आता था। मेरे को ये नहीं था कि मैं सीए बन के क्या करूंगा, बस एक चीज थी कि मेरी मम्मी ने जिससे पूछा उसने बोला विवेक सीए नहीं बन सकता, तो बस उसको मिथ को खत्म करना था कि मैं सीए क्यों नहीं बन सकता, ये दिमाग में था मेरे, उसको लेके मैं चला और सीए बन गया। अब जब मैं सीए बन गया तो मेरे दोस्तों ने बोला कैंपस प्लेसमेंट भाई कंपनी में काम कर रहा है। मैंने कहा देख भाई सीए बन गया हूं, ये मेरा क्लियर था कि मैं किसी के अंडर काम नहीं कर सकता। उसका रीजन है, आपको मैं बात पता नहीं बुरी लग सकती है आपको शायद, उसके लिए मैं सॉरी फील करूंगा। अगर आपके फादर जॉब करते हैं तो आपकी मेंटेलिटी भी जॉब की होगी। अगर आपके फादर बिजनेसमैन है तो आपके दिमाग में बिजनेस चलेंगे। ये मैं घर का एनवायरनमेंट बता रहा हूं। मेरे फादर दुकानदार थे, वो रात को आठ नौ बजे दुकान से आते थे, हमने वही चीज देखी। और जॉब, जिनके पापा जॉब करते हैं, मम्मी जॉब करती है, वो शाम को पांच छह बजे घर आ जाते हैं, फिर पांच छह बजे थोड़ा बहुत खाते पीते घूमते फिरते हैं, तो उनको वो लाइफ दिखती है कि ये लाइफ भी अच्छी है कि जाओ जॉब में पांच छह बजे घर आ जाओ, सैटरडे संडे छुट्टी, तो उनको जॉब दिखती है। बिजनेसमैन वालों को बिजनेस दिखता है। ऐसे है, मैं बता रहा हूं ऐसा है। जैसे मेरी वाइफ को मैंने बहुत बार बोला कि जॉब छोड़ के बिजनेस कर दे, उसकी हिम्मत ही नहीं होती। उसके फादर जॉब वाले थे, उसको क्या लगता, उसको ये दिखता है पचास हजार रुपए महीने के नहीं आएंगे तो, बट बिजनेसमैन को क्या दिखता है, अगर अभी नहीं आएंगे बाद में पचास लाख आ गए तो। नहीं यार ये बात समझ, ये मेंटालिटी का फर्क है और कोई फर्क नहीं है। तो मेरा दिमाग स्टार्टिंग से था मेरे को बिजनेस करना है। मैंने कहा देख भाई मैं जॉब तो नहीं कर सकता, या तो मैं पढ़ाऊंगा, मेरा जो इंटरेस्ट अब जाग रहा है, मेरा पढ़ाने में इंटरेस्ट जाग रहा है, क्योंकि मैंने जितनी शिद्दत से पढ़ा है तो मैं चाहता हूं कि मैं उसको आगे दे पाऊं, या फिर मैं अगर करूंगा तो बिजनेस करूंगा, या पापा की दुकान के बाहर बैठूंगा, कुछ भी करूंगा, मैं जॉब नहीं करूंगा। मेरी मम्मी ने बोला बेटे जॉब के लिए ट्राई तो कर। मम्मी थोड़ा स्टार्टिंग से जॉब के लिए रही है, और पापा ने कहा बेटे जो तेरा मन करता है वो कर। फिर मैंने क्या किया, इंटरव्यू के लिए भर दिया। इंटरव्यू के लिए भरा, मुझे अभी तक याद है सन 2013 जब हमारा मतलब इंटरव्यू होना था, हमारी उसमें 40 कंपनी आई थी, 40 कंपनी, 40 कंपनी या 40 पता नहीं 30 कंपनी थी, उसमें से 28 कंपनी ने मुझे शॉर्टलिस्ट किया। शॉर्टलिस्ट मतलब क्या होता है कि हम तुम्हारा इंटरव्यू लेना चाहते हैं, हम तुम्हें अपनी कंपनी में बुलाना चाहते हैं। शॉर्टलिस्ट का मतलब सिंपल फंडा ये होता है। बट हमारे पास एक ऑप्शन था, हम मैक्सिमम टू मैक्सिमम 12 कंपनी को ऑप्ट कर सकते थे, बाकी सबको हटाना पड़ेगा। मैंने 12 को टिक किया। मेरा पहला इंटरव्यू था आईटीसी कंपनी के अंदर। नाम सुना आपने? आईटीसी कंपनी के अंदर मेरा इंटरव्यू, मुझे अभी तक याद है वो दिन। आईटीसी कंपनी के अंदर मेरा इंटरव्यू, मैं इंटरव्यू देने के लिए गया, सामने वो पैनल बैठा था पूरा। भगवान की दया से पहला अटेम्प्ट में क्लियर हो गए, और एज भी उस टाइम कुछ नहीं थी। उन्होंने रिज्यूमे देखा, रिज्यूमे देखे उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे, उन क्वेश्चन के मैंने आंसर दिया, और क्वेश्चन भी भगवान की दया से टैक्सेशन से रिलेटेड थे, जो मेरा स्टार्टिंग से थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग रहा है। मैंने क्वेश्चन के आंसर दिए, क्योंकि मैंने ट्रेनिंग भी की हुई थी, तो ट्रेनिंग की तो मैंने आंसर दिए। उन्होंने कहा ठीक है आप हमारी कंपनी को ज्वाइन कर सकते हो। उन्होंने वहीं पर मुझे बता दिया कि आप हमारी कंपनी को ज्वाइन कर सकते हो, आप बताओ कब से ज्वाइन करोगे।
अब मैंने ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि ज्वाइन करता तो मैं आज यहां पे ना होता, ऑब्वियस सी बात है ना। अगर मेरे को आज, अगर मैं ज्वाइन कर लेता फिर मैं यहां पे होता ही नहीं, फिर मैं पढ़ा कहां हो रहा था। मैंने ज्वाइन नहीं किया, बट अब मेरी बनी हुई कहानी सुनो। अगर मैं ज्वाइन कर लेता, पैकेज मैं तुम्हें बता रहा हूं, उस टाइम का पैकेज 16 लाख रुपए था एक साल का। जो मेरे साथ के लोग लगे हुए हैं, दोस्त अभी भी काम करते हैं, उनका पैकेज आज 45 से 50 लाख हो चुका है। मेरी वाइफ जब सीए बनी मेरे से 6 महीने बाद, उसने तो आईएएस स्टार्ट कर दी थी, आईएएस में 3 साल उसके लग गए। उसके जो साथ वाले जॉब करते हैं वो भी 35-40 लाख रुपए साल के कमा रहे हैं। तो 35-40 लाख रुपए साल के मेरे ख्याल से कम नहीं होते अगर आप अच्छी पोस्ट पे पहुंच जाते हो। तो अब क्या हुआ कि भाई अच्छा, अगर मैं मान लो उस पर कह देता कि मैं जॉब करूंगा, सारे बच्चे बोल देना, अगर मैं इनके एग्रीमेंट पे साइन कर देता कि मैं मंडे से तुम्हारी कंपनी में जॉब करने के लिए आऊंगा, तो क्या मैं इनका एम्प्लॉय बन जाता? यस या नो बोलो। फिर जो मुझे पैसा मिलता, अपने आप बोल देना, इन 5 हेड में से किस हेड में जाता? सैलरी। तो पहला हेड तो ये क्लियर कर लो कि सैलरी में इनकम तुम्हें तभी टैक्सेबल करनी है जब पैसा देने वाला और लेने वाला, इन दोनों के बीच में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन होगा। सिंपल फंडा, एक कंडीशन है बस। अगर पैसा देने वाला तुम्हारा एम्प्लॉयर है, पैसा लेने वाला एम्प्लॉय है, तो बस उसके हाथ में इनकम सैलरी हेड की है। सारे बच्चे बोल देना, आज अभिषेक जो भी यहां पर अंदर बैठा है मेरे ख्याल से, अभिषेक और मेरे बीच में क्या रिलेशन है? तो इसकी इनकम सैलरी हेड की है, इसकी इनकम सैलरी हेड में टैक्सेबल है। एक लड़का जीत है, अभी जीत जो भी बाहर गया, उसकी इनकम सैलरी हेड की है। जो मेरा स्टाफ बैठा है उसकी इनकम सैलरी हेड की है। बट शिवानी मैम यहां पढ़ा रही है, कंपनी लोग पढ़ाती हैं वो। उसके बाद अंकुश सर पढ़ाते हैं JIGL, जीडी सर पढ़ाते हैं सेटिंग अप और ईबीसीएल या ईसीआईपीएल, अरुण सर भी पढ़ा रहे हैं। अब मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन है, जो शिवानी मैम को पैसे मैं देता हूं हर महीने के, तो क्या उनकी सैलरी की इनकम है? आंसर इज नो, क्योंकि वो मेरी एम्प्लॉय नहीं है। वो मुझे प्रोफेशनल सर्विस दे रही है, उसके लिए वो प्रोफेशनल फीस ले रही है, तो ये उनकी पीजीपी की इनकम है। मैं तुम्हारे दिमाग में ये घुसाना चाहता हूं कि जब भी मंथली इनकम मिलती है, इसका मतलब ये नहीं है वो सैलरी की है। आपको ये देखना है कि पैसा लेने वाला और देने वाला, इसके बीच में रिलेशनशिप कैसा है। अगर रिलेशनशिप एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय का है तो इनकम सैलरी हेड में टैक्सेबल होगी, नहीं तो इनकम सैलरी हेड में टैक्सेबल नहीं हो सकती। आर मैं अभिषेक को बहुत सारे अलाउंसेज हैं, परक्यूजिट्स हैं, गिफ्ट हैं, जो भी कुछ दे रहा हूं ना, ये सब सैलरी हेड में आएगा। तो जिन जिनके पापा जॉब करते हैं, जिनकी मम्मियां जॉब करती हैं, जिनके भाई बहन जॉब करते हैं, रिलेटिव जॉब करते हैं, कान खोल के सुन लो, आपको सैलरी हेड बहुत अच्छे से पढ़ना है। आप उन सब, आप उन सबकी इनकम निकाल ही तभी सकते हो अगर आपको सैलरी हेड आता होगा, क्योंकि उन सबकी इनकम सैलरी हेड में टैक्सेबल है। ये बात क्लियर होती है। दूसरा, चलो मान लो मैंने काम करना स्टार्ट कर दिया, काम करना मैंने स्टार्ट कर दिया और मेरे को 16 लाख रुपए साल के आने लग गए। मान लेते हैं मैंने काम किया नहीं वैसे, अब मैं अपना बना हुआ एग्जाम्पल ले रहा हूं। मैंने काम करना स्टार्ट किया, मेरे को साल के 16 लाख रुपए आ रहे हैं, सैलरी की इनकम मेरी आ रही है और अलाउंसेस परक्यूजिट मिल रहे हैं, टोटल मिला के मुझे एक साल की 20 लाख रुपए की इनकम आ रही है। चलो जी, बीस लाख की पहले साल आई, दूसरे साल आई, तीसरे साल आई, पैसे इकट्ठे हो गए थोड़े बहुत। तो मैंने बोला इतने पैसों का मैं क्या करूं? मेरे दोस्त ने बोला भाई लक्ष्मी नगर में ना कोई भी जगह ले ले, किराए पर लगा दे, इतने सारे बच्चे हैं, इतने सारे बच्चे, जहां पत्थर गिरेगा ना वहीं वो बच्चा सीए कर रहा होगा, सीएस कर रहा होगा। लक्ष्मी नगर में हब है सीए का। अब तो सीएस का भी धीरे धीरे बनने लग गया, बट पहले सीएस का हब लक्ष्मी नगर नहीं होता था। आज से चार साल पहले सीएस का हब था पटेल नगर। पूरी मार्केट सीएस की पटेल नगर में होती थी कोविड से पहले। तो कोविड ने काम खराब कर दिया, मतलब कोविड के बाद बहुत कुछ चेंज हो गया। कोविड के बाद फेस टू फेस इतना बच्चा आता ही नहीं। तो मेरे को, मैंने कहा ना आपको, मैंने पहले बताया था, हजार हजार बच्चा, सात सौ सौ बच्चा मैंने फेस टू फेस पढ़ाया हुआ है। मतलब पूल फुल बड़े बड़े ऑडिटोरियम के अंदर, पटेल नगर के अंदर होते थे भाई साहब, बच्चा दूर दूर तक बैठा होता था, क्योंकि उस टाइम लाइव का जमाना नहीं था ना। अब फेस टू फेस दोबारा से धीरे धीरे आने लग गया थोड़ा सा, क्योंकि अब कोविड खत्म हो गया तो बच्चा बाहर निकल रहा है, बट उस लेवल का बाहर नहीं निकलेगा जो पहले निकलता था, क्योंकि अब लाइव वाला जमाना भी है। अब क्या हुआ, सोच के बोलना, मैंने घर ले लिया और उस घर को मैंने रेंट पे लगा दिया। सारे बच्चे बोलते ना, अब जो मैंने रेंट पे लगाया, मेरे को रेंटल इनकम आ रही है, क्या वो जो मेरे को रेंट दे रहा है, क्या वो मेरा एम्प्लॉयर है? आवाज नहीं आ रही। क्या मैं उसका एम्प्लॉई हूं? तो ये इनकम किसकी है? हाउस प्रॉपर्टी की सेकंड हैंड ही है। कि जो भी आपकी रेंटल इनकम निकल के आ रही है, जो भी आपकी रेंटल इनकम निकल के आ रही है, वो आपकी अगर टैक्सेबल करनी है तो हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल होगी, प्रोवाइडेड वो तुम्हें घर से आ रही हो। अगर तुम्हें घर से रेंटल इनकम आ रही है, नॉर्मली वो हमें टैक्सेबल कहां पे करनी है? House property. तीसरा आ जाओ पीजीपी। मेरे को बीस लाख रुपए सैलरी आ रही है, मेरी सैलरी बढ़ गई, तीस लाख रुपए साल की सैलरी हो गई मान लो, और घर से रेंटल इनकम आ रही है पांच लाख रुपए, पैंतीस लाख रुपए साल की इनकम आ रही है। आपको एक बात बताऊं, जब आप सीएस बन जाओगे, कुछ ही घंटे बचे हैं बस, इमेजिन करो उस दिन को आप सीएस बन रहे हो, थोड़ा सा अपने अंदर वो फील लाया करो, थोड़ा सा अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाओ। तो जब तुम सीएस बन जाओगे ना, मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूं, जब तुम्हारा अच्छी कंपनी में सिलेक्शन होगा, बहुत मजा आता है अच्छी कंपनी में काम करने से। मैं अपने दोस्तों की लाइफ कई बार देखता हूँ, मंडे टू फ्राइडे काम जबरदस्त करते हैं, बट सैटरडे संडे ऐश भी करते हैं, और वो काफी अच्छी अच्छी कंपनी के अंदर है, और अच्छी कंपनी की ना टाइमिंग भी अच्छी होती है। अगर मैं आईटीसी कंपनी में काम कर रहा होता आज, उनकी टाइमिंग पता क्या थी? टाइमिंग सुन के आप हैरान हो जाओगे, साढ़े दस या ग्यारह बजे से लेकर जाना था और शाम को पांच साढ़े पांच फ्री। अब जब मैं मान लो उस कंपनी में काम करता तो टाइमिंग मेरी ग्यारह से मान लो छह बजे की है, तो मेरे दिमाग में एक बात आया, मैंने कहा यार ग्यारह से छह मैं काम कर रहा हूं, सुबह ग्यारह बजे तक फ्री हूं, शाम को छह बजे के बाद फ्री हूं, और आपको पता है जब तुम सीएस बन जाओगे तुम्हारा दिमाग और तेज चलेगा। तुम्हारा दिमाग अभी इतना काम नहीं कर रहा, सीएस बनने के बाद और काम करेगा, क्योंकि तुम्हें पैसे कमाने होंगे। पैसों की लत बहुत गंदी लत होती है।
जब मेरे से कई बार बच्चे पूछते हैं सर सीएस करते हो जॉब कर लूं, मैं कहा या तो जॉब कर या सीएस कर, क्योंकि अगर तू जॉब करेगा और पैसों का खून तेरे हाथ में लग गया तो सीएस नहीं कर पाएगा। क्योंकि जब जेब में पैसा आता है ना तो बहुत चीजें लगता है यार अब क्या करना है, पैसा तो आ ही रहा है। तो मेरे पास पैसा आना स्टार्ट हो गया। मेरे दिमाग में ये था यार विवेक करूं क्या, ग्यारह बजे से पहले फ्री हूं, छह बजे के बाद फ्री हूं, कुछ तो करता हूं। मैंने क्या किया, सुबह कुछ बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, शाम को भी मैंने पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, या मैंने मान लो एक चाय की दुकान खोल ली, चाय बेच रहा हूं उसके अंदर फुल मजेदार एकदम। लक्ष्मी नगर में चाय वैसे ही बहुत बिकती है, बच्चे इतने सारे हैं, और कई बच्चों का तो खाना ही चाय और मट्ठी होता है। मैं कई बार देखता हूं चाय, एक हाथ में चाय, एक हाथ में फैन, एक हाथ में मट्ठी, उनका ये ब्रेकफास्ट है। मैंने अगर ये दुकान खोली तो सोच के बोलता ना, ये आने वाली इनकम क्या मेरी सैलरी की है, हाउस प्रॉपर्टी है या बिजनेस है? बिजनेस और प्रोफेशन की इनकम मेरी हो गई, तो ये इनकम मेरी होती है पीजीपी। जो लोग बिजनेस से कमाते हैं, जो प्रोफेशन से कमाते हैं, सारी की सारी इनकम यहां आती है। फिर आ जाओ कैपिटल गेन। अब अगर मान लो मैंने कोई प्रॉपर्टी बेच दी, प्रॉपर्टी को बेचने से मुझे पैसा हो गया, जैसे मान लो मैंने घर बेच दिया, बिल्डिंग बेच दी, वहां से मुझे प्रॉफिट हुआ, ये सारी की सारी कैपिटल गेन की इनकम होती है। और फिर एक चैप्टर आएगा अदर सोर्स का। अब क्या हुआ, जब मेरे पास इतना सारा पैसा हो गया, आपको पता है जब आदमी के पास ना पैसा ज्यादा हो जाता है उसकी आदतें अच्छी हो जाती हैं। जैसे मान लो सट्टा खेलना, आदतें अच्छी हो गई ना क्योंकि पैसा ज्यादा हो गया, सट्टा खेलना, पब में जाना, क्लब में जाना, छल्ले छोड़ना, वो हुक्के वाले छल्ले वल्ले छोड़ना, फुल फुल उसकी आदतें अच्छी हो गई, मेरी भी आदतें अच्छी हो गई, पैसा बहुत हो गया, पैसा की कमी नहीं है तो आदतें अच्छी हो गई। जब आदतें अच्छी हुई तो मैंने सट्टा, लॉटरी वोटरी सब खेलना स्टार्ट कर दिया। तो सो, सोच के बताना, क्या ये जो लॉटरी से मेरे को इनकम आ रही है, क्या मेरी सैलरी है, क्या हाउस प्रॉपर्टी है, क्या मेरा बिजनेस है ये, क्या ये कैपिटल गेन है, ये सारी इनकम किसकी है? Other source. बैंक से इंटरेस्ट आ रहा है, अदर सोर्स, डिविडेंड आ रहा है, अदर सोर्स। मतलब जितनी बची कुछ इनकम है ना वो सारी की सारी टैक्सेबल कहां पे होती है? अदर सोर्स हेड के अंदर। बस ये पर ध्यान दो। अब मुझे इतना बोल दो, आप में से किस किसने एक मूवी देखी है? शाहरुख खान की एक मूवी थी मैं हूं ना, देखिए आपने मैं हूं ना? नहीं। नाम सुना आपने वैसे शाहरुख खान की मूवी का? नहीं सुना? ओ my God. Baahubali सुना? कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, सुना ये? सुना है? अभी वो सुना एनिमल मूवी आई है, दुनिया जला दूंगा, ऐसे गाना होता है ना उसमें, ऐसे करके वो बाहर निकलता है हाथ में चाकू लेके, वो सुना आपने? बारहवीं फेल एक मूवी आई है, वो सुनी है? चलो अच्छी बात है, वो भी सुनी है। और और कौन सी मूवी आई है? हैं? और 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 कई सारी मूवी आई हैं, वो तुम्हें सारे नाम याद होंगे। हैं? हाँ, डंकी। तुम्हें याद है लास्ट क्लास में क्या किया था?
है नालायक। यस सर, हम्म यस सर, कोई बात नहीं, ठीक है जी। हम बच्चा कह रहा देखी भी है सर हमने, कैसी बात कर रहे हो एनिमल की, तो हमने देखी भी है। नहीं मैंने तो नहीं देखी, मेरे को तो पता ही नहीं कितने साल हो गए जब से मेरी डॉटर हुई है ना, मेरा टीवी छूट गया। मैं सही बता रहा हूं सर, मेरे को पंद्रह महीने की है, पंद्रह महीने के बाद कल मैंने पहली बार सही ढंग से टीवी देखा होगा, वो भी कब, जब मैं अपनी अपना सिस्टर के पास गया, सिस्टर के घर में गया, सिस्टर की डॉटर है छह साल की, उसने वो कार्टून वार्टून भीम और कौन से जो भी होते हैं चला रखे थे। मेरी डॉटर को लगा ये क्या है, ये दुनिया तो पापा ने घर में भाई साहब, मैं उसको कह रहा हूं चल हाथ करिए हैं हैं, अब मेरे को ये डर है घर आके वो ये ना कहे चला इसको भी, भाई जो बंद कर रखा है। पंद्रह महीने के बाद मेरे को भी थोड़ा सा लगा, मैंने कहा भाई ये तो हमारे घर में भी है, मतलब एक्चुअल में हम क्यों नहीं चलाते, उसको आदत ना पड़ जाए, क्योंकि आजकल इतनी गंदी आदत हो चुकी है। मेरी सिस्टर की डॉटर खाना पता कैसे खाती है, जब तक टीवी नहीं चलेगा खाना नहीं खाएगी, या मोबाइल में चला के दो उसको कुछ, मोबाइल में चल रहा है, सिस्टर मेरी उधर से मुंह में डाल रही है खाना, वो खाती जा रही है, अगर मान लो मोबाइल बंद तो खाना है, है। मतलब मैं समझ नहीं पा रहा भाई, खाना डाइजेस्ट भी होगा सही से या नहीं होगा, ये आदत हो चुकी है छोटे छोटे बच्चों की आज। तो मैंने ना बचपन से ही सोचा था, मतलब बचपन से मतलब जब उसके उसके डॉटर के बचपन से कि हम टीवी नहीं चलाएंगे, पंद्रह महीने आज हमें हो चुके हैं, और मूवीज भी देखे, क्योंकि हम मूवीज देखने जाते नहीं, जान सकते, छोटी सी है वो, पर डर लगता है मैं रोना स्टार्ट कर दे ये कर दे, तो वो भी नहीं देख पाए। बट मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, आजकल ये मूवीज काफी इसके गाने वाने तो सुन, सुन ही लेते हैं, तो उसके अंदर एक वो है कि दुनिया जला दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, अगर मेरे पापा को तूने कुछ भी कहा तो, उसके अंदर इस तरह से कुछ गाना बना हुआ है। अब एक बात मेरे को सोच के बताना, मेरा पूरी क्लास का क्वेश्चन, ऐसे ही शाहरुख खान की एक मूवी आई थी मैं हूं ना, तो शाहरुख खान की जो मूवी थी ना मैं हूं ना, वो पता किसके नाम पर है? अदर सोर्स के नाम पर। अदर सोर्स क्या कहता है? जो इनकम तुम्हारी कहीं भी टैक्सेबल नहीं है, मैं हूं ना, वो सारी इनकम मुझ में टैक्सेबल। अदर सोर्स मैं हूं ना है। अदर सोर्स की सिंपल से एक लाइन है कि जो इनकम तुम्हारी किसी भी हेड में टैक्सेबल नहीं है ना, वो सारी की सारी इनकम मुझ में टैक्सेबल कर दो, ये अदर सोर्स है बस। क्या बात समझ में आ रही है? तो बची कुची सारी इनकम आपके घर में स्टोर रूम है, किसके घर में स्टोर रूम है? स्टोर रूम कौन, किस किस के घर में स्टोर रूम? वहां पे तुम क्या रखते हो, क्या रखते हो? एक पर्टिकुलर आइटम या सारा बचा कुचा सामान, वो अदर सोर्स है, वो अदर सोर्स है। घर में कोई सामान लेकर आए, पहले तुमने इस रूम में सेट किया, मजा नहीं आ रहा, इस रूम में सेट किया, मजा नहीं आ रहा, इस रूम में किया, मजा नहीं, मम्मी क्या बोलती बेटे स्टोर रूम में रखे इसको।
अब जो स्टोर रूम के अंदर सामान, आप कभी स्टोर रूम खोलना, आप जान के तो कहोगे भैया ये क्या है, कोई टेबल पड़ी है, कोई टूटी हुई टेबल पड़ी है, कोई खड़ी हुई टेबल खड़ी है, कोई कुछ खड़ा है, कोई कुछ खड़ा है, कोई रजाइयां पड़ी है, कोई कंबल पड़े है, सब कुछ पड़ा है, वो अदर सोर्स है। कि जो इनकम तुम्हारी कहीं पर भी सेट नहीं हो रही ना, वो सारी की सारी इनकम अदर सोर्स में टैक्सेबल कर दो, बस ये पर ध्यान दो। Other source is a residuary head of income, ये बात ध्यान देना। क्या बात समझ में आ रही है जी? अब मुझे फटाफट से बोल दो, पांच हेड में कौन कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी, क्या समझ में आ रहा है? फटाफट से बोलो। पहला हेड सैलरी, सैलरी में कौन सी इनकम जाएगी? एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय। दूसरा हाउस प्रॉपर्टी, नॉर्मली कौन सी इनकम जाएगी? Rental income. तीसरा कौन सा है? पीजीबीपी, कौन सी इनकम जाएगी? बिजनेस और प्रोफेशन। चौथा कौन सा है? कैपिटल गेन, कौन सी इनकम जाएगी? जो एसेट को सेल करके इनकम आएगी वो कैपिटल गेन में जाएगी। अदर सोर्स, जो भी आपकी बची कुछ इनकम होगी वो सारी कहां जाएगी? जो इनकम कहीं पर भी टैक्सेबल नहीं होगी वो कहां जाएगी? तो ये आपके पांच हेड निकल के आ गए। अब बच्चा कह रहा है सर इन पांचों हेड को आपने निकाल लिया, अब क्या होगा? क्या हमारी टोटल इनकम निकल के आ गई? ना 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 ना, टोटल इनकम तो बहुत दूर का मैटर है अभी। अब क्या हुआ, मेरी पांच हेड की इनकम निकल के आ गई। गवर्नमेंट ने कहा फाइव हेड्स ऑफ इनकम का ना तो टोटल कर, टोटल कर लिया। इसमें अब तुझे जोड़ना है, क्या जोड़ना है? Clubbing of income. Clubbing of income मतलब होता है, जैसे मान लो मैंने अपनी इनकम किसी को डाइवर्ट की है, अपनी वाइफ को दे दी, माइनर बच्चे को दे दी, किसी को भी डाइवर्ट कर दी, तो गवर्नमेंट कहती है वो इनकम तुझ में वापस से एड बैक हो जाएगी। इसको अवॉइडेंस बोलते हैं, टैक्स अवॉइडेंस, अगर आपको याद आ रहा हो तो। गवर्नमेंट ने बोला अगर आपने ऐसा किया है, इनकम डाइवर्ट करने की कोशिश की है, तो वो इनकम वापस तुम्हें एड बैक हो जाएगी। That is clubbing of income का एक चैप्टर है, तो इस इनकम में क्लबिंग ऑफ इनकम तू जोड़ेगा। फिर माइनस तू करेगा लॉसेस। एक बात मेरे को बताना, आज अगर तुम इनकम कमाते हो, इनकम पर टैक्स है, तो अगर कल तुम्हें बिजनेस से लॉस होंगे तो क्या तुम्हें नहीं लग रहा गवर्नमेंट को लॉस का बेनिफिट देना चाहिए? यस, तो उसको बोलते हैं सेट ऑफ ऑफ लॉसेस। एक चैप्टर है Income Tax में, set off and carry forward of losses का। तो गवर्नमेंट ने कहा वो लॉस इसमें से माइनस कर। अब ये लॉस माइनस करने के बाद ना जो तुम्हारी इनकम आती है इसको हम बोलते हैं ग्रोस टोटल इनकम। क्या बोलते हैं? Gross total income. फिर इस ग्रोस टोटल इनकम में से माइनस करनी होती है हमें डिडक्शंस, माइनस करनी होती है हमें डिडक्शंस। सर डिडक्शंस कैसी होती हैं? टैक्स प्लानिंग, एलआईसी कराई, पीपीएफ करवाया, मान लो एफडी आपने करवा ली, हेल्थ इंश्योरेंस करवाया, लाइफ इंश्योरेंस करवाया आपने, आप, आप मान लो हैंडीकैप हो तो हैंडीकैप हो, अगर आपने अपने ऊपर खर्चा कर दिया, आपने किसी बीमारी पर खर्चा कर दिया, बहुत सारी इन्वेस्टमेंट है, अगर तुम वहां पे इन्वेस्टमेंट कर दोगे डिडक्शन मिल जाएंगे तुम्हें। तो माइनस करो डिडक्शन। अब सुनना, अब जो बच्चे गलती करते हैं, ये सेकंड क्वेश्चन आज की कम्युनिटी का, अब तुम भी गलती करोगे अगर तुम ध्यान से नहीं सुनोगे तो। सेकंड क्वेश्चन मैं क्या डालूंगा कि ग्रोस टोटल इनकम से टोटल इनकम कैसे निकालते हैं। तो ग्रोस टोटल इनकम से माइनस क्या करनी है? डिडक्शन। अब डिडक्शन दो होती हैं, एक तो डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए।
ये होती है सेक्शन नंबर 80 सी से लेकर 80 यू तक। 80 सी से लेकर 80 यू तक काफी सारी डिडक्शंस हैं, वो सारी माइनस करनी है। और एक माइनस करनी है deduction under section ten double A. Ten double A क्या होता है हम आगे जाके देखेंगे। एस सी जेड होते हैं, नाम सुना आपने एस सी जेड का? एस सी जेड होते हैं, उन लोगों को डिडक्शन मिलती है Income Tax में टेन डबल ए के अंदर। जब ये दोनों डिडक्शन में माइनस कर दूंगा ना, तब जाके मेरी टोटल इनकम निकल के आती है। अब मैं आज कम्युनिटी में डालूंगा, आप खुद देखना, इस वाले केस में तो सत्तर परसेंट बच्चा गलत होगा, सत्तर भी मैं कम कह रहा हूं, क्योंकि नाइंटी परसेंट बच्चे को टोटल इनकम कैसे निकलती है पता क्या है? वो क्या करता है, कहता है ग्रॉस टोटल इनकम माइनस में डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स से, वो टेन डबल ए माइनस करना ही भूल जाता है। और मैं तुम्हें टेन डबल ए क्यों बता रहा हूं, क्योंकि न्यू सिलेबस में तुम यही गलती करके आओगे। क्योंकि नॉर्मल लोगों के दिमाग में पता क्या होता है, सेक्शन टेन एग्जम्पशन का है, एग्जम्पशन का है, but section ten double A exemption का नहीं है, टेन डबल ए डिडक्शन का है। अगर ये माइनस करोगे डिडक्शन, फिर जाके तुम्हारी टोटल इनकम निकल कर आएगी। तो दो, दो डिडक्शन माइनस करनी है, कौन कौन सी, डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स से और deduction under section ten double A, तब जाके आपकी टोटल इनकम निकल के आएगी। बस ये पर ध्यान दो, ठीक है जी। अब उसमें वर्ड क्या था, सेक्शन फोर में ग्रॉस टोटल इनकम या टोटल इनकम, तो ये टोटल इनकम को निकालने का पैटर्न है। अब सारे बच्चे मुझे फटाफट से बोल दो रही, अगर मेरे को टोटल इनकम निकालनी है तो सबसे पहले क्या निकालनी पड़ेगी, ग्रॉस टोटल इनकम। दोबारा से, पहले मुझे क्या निकालनी है, टोटल इनकम। उससे पहले क्या निकालनी है, ग्रॉस टोटल इनकम। कैसे निकलेगी, फाइव हेड की इनकम, बोलो मेरे पीछे, फाइव हेड की इनकम, बोलो फाइव हेड की इनकम, फाइव हेड्स की इनकम प्लस में क्लबिंग ऑफ इनकम माइनस में लॉसेस, क्या आएगा ग्रॉस टोटल। अब बताओ कैसे आएगी, पहला क्या आएगा, फाइव हेड की इनकम प्लस में क्लबिंग ऑफ इनकम माइनस में लॉसेस, क्या आएगा ग्रॉस टोटल इनकम। उसमें से माइनस क्या कर देंगे, डिडक्शन। डिडक्शन कौन से वाली, अंडर चैप्टर सिक्स ए और under section ten double A, उसको माइनस करने के बाद क्या आएगी, टोटल इनकम। ये टोटल इनकम मेरी वहां पर काम की है। आप देख लो कितनी बड़ी कंप्यूटेशन है। और अभी तुम्हें लग रहा है इसमें क्या है, हैं इसमें क्या है। जब मैं तुम्हें सैलरी हेड कराऊंगा तो सैलरी हेड की अलग से डिडक्शंस है, हाउस प्रॉपर्टी हेड में अलग है, और ये डिडक्शंस अलग है, ये एक्सटर्नल है, वो इंटरनल है। क्या बात समझ में आ रही है जी? और बस यही पूरा Income Tax है। अब मैं तुम्हें एक बात और बताता हूं, आप में से कितने बच्चों के फादर जॉब करते हैं? अच्छे से एक बार हैंडल्स करो, ओके। और कितने बच्चों के फादर बिजनेस करते हैं? आपने एक चीज ऑब्जर्व की है क्या, कि दो ही कैटेगरी के बच्चे होते हैं इंडिया में, दो ही कैटेगरी के लोग होते हैं, कौन कौन से, सैलरी क्लास या, तो आप खुद समझ सकते हो जो बच्चा कह रहा है कि मैं सैलरी ना करूं और पीजीपी ना करूं तो वो इनकम क्या निकालेगा।
फिर तो इंडिया से बाहर जाए, क्योंकि इंडिया में तो दो ही लोगों की इनकम निकालनी होती है, सैलरी या बिजनेस। बहुत कम लोग मिलेंगे हाउस प्रॉपर्टी वाले, बहुत कम लोग मिलेंगे कैपिटल गेन वाले, अदर सोर्स वाले, बट मेजरली हर इंसान या तो बिजनेस कर रहा होगा या सैलरी। तब जब तक तुम्हें ये दोनों हेड ही नहीं अच्छे से आते होंगे, तुम इनकम कंप्यूट भी कैसे करोगे। और इस जब मैं यहाँ पे क्वेश्चंस कराऊंगा बड़े बड़े, क्योंकि हमारे क्वेश्चन स्टार्ट होने वाले हैं, जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा ना, हर क्वेश्चन को आप ये मान के चलना कि इनकम तुम्हारे खुद की है, तब तुम समझ पाओगे। अगर तुम ये मानोगे कि सर ने क्वेश्चन दिया मैं वो करूं, जिंदगी भर लगे रहना सर मैं तुम्हें बता दूंगा, बहुत खतरनाक काम होने वाला है इस बार जून के अंदर, मैं सही बता रहा हूं। और बड़े बड़े क्वेश्चन अटेम्प्ट करना सिर्फ उन्हीं के लिए आसान बनेगा जो स्टार्टिंग से लेके एंड तक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेगा और ये मान के चलेगा कि ये प्रैक्टिकल लाइफ में मेरे साथ ऐसा हो रहा है कि मुझे सैलरी मिल रही है, मुझे अलाउंस मिला, मुझे परक्विजिट मिला, अब मुझे क्या करना है, तब क्वेश्चन समझ में आएगा। अगर तुम ये मानोगे ये क्वेश्चन किसी और का है, नहीं सोल्व कर पाओगे आप, आपको समझ ही नहीं आएगा वो क्वेश्चन। बात समझ में आ रही है जी? तो अब जो टोटल इनकम वर्ड है ना सेक्शन फोर में, उसके ऊपर एक स्टार बनाओ। सर बट आजकल लोग बोलते हैं कि जॉब नहीं है, आजकल बहुत से लोग दस बीस हजार की कमा रहे हैं, बट अगर जिसको नॉलेज है वही अच्छे पैसे कमा पाता है। क्या बात है प्रखर, ये तो बहुत बड़ी बात बोल दी आपने, ये बात तो पता ही नहीं थी, ये तो पहली बार मैंने सुनी है, ये तो बिल्कुल फैक्ट है नालायक। इसमें तो अच्छी बात तो आपने बोली है, बट ये फैक्ट बोला है। बट अब अब ये बताओ ना, नॉलेज कितनों के पास है? हर बच्चा, कल मेरे को चार बच्चे मिले, मैं इंदिरापुरम रहता हूँ, तो चार बच्चे आगरा से, आपका ना यूथ फेस्टिवल था कोई अभी, यूथोत्सव करके कुछ ऐसा था ना अभी, योगा युवा उत्सव था अभी, तो ना आगरा से चार बच्चे आए हुए थे, बच्चे काफी सारे थे, तो उन्होंने कहा हमें आपसे मिलना ही है। मैं, उन्होंने कॉल किया चार बजे, उस टाइम मैं क्लास में था, मेरी क्लास खत्म हुई पाँच बजे, मैंने उन्हें कॉल किया, उनकी एक्टिविटी चल रही थी, तो फिर उनका कॉल आ गया सवा पाँच बजे कि सर हमें मिलना है। उनका sector I think Noida sector sixty two में था युवा फेस्टिवल। मिलने के लिए आए मेरे से, मेरे को मिले मॉल में, इंदिरापुरम में शिप्रा मॉल है एक, जिसका अब नया नाम हो चुका है मेरे ख्याल से अभी उसका नया नाम कुछ अलग हो चुका है, पुराना शिप्रा मॉल ही है उसका। तो वहाँ मिला, तो बाहर ही उनसे मिला, क्या कहते हैं सर अभी उनका एग्जीक्यूटिव क्लियर है, दो ने एग्जाम अभी दिए हुए हैं, दो के क्लियर हैं, क्या कहते हैं सर ट्रेनिंग कैसे करें, डम्मी ले लें। अब डम्मी समझ डम्मी मतलब, डम्मी का मतलब ये होता है कि बस मैं कहीं ट्रेनिंग कर रहा हूं, दिखा रहा हूं मैं ट्रेनिंग कर रहा हूं, बस सिर्फ साइन करने के लिए। तो मैं कहा सुन लो मेरी बात, फिर तुम दस बीस हजार वाले बनोगे। प्रॉब्लम क्या है, इंडिया में हर आदमी एडवाइस तो बहुत बढ़िया देता है, हर आदमी, आप इतनी बढ़िया एडवाइस दे दोगे आप खुद नहीं उसके ऊपर इंप्लीमेंट कर सकते। जैसे बच्चे ने बोला कि नॉलेज वालों की वैल्यू है, वो सबको पता है, वो तो जग जाहिर है, बट नॉलेज है कितनों के पास? जब हमारा नंबर आता है हम खुद बसते हैं उस चीज से। यार एक सिंपल सी बात है, डिग्रियां, डिग्रियां कोई ऐसे मिलती हैं कि डिग्रियों के लिए घिसाइयां करनी पड़ती हैं सर। पैसे कमाने के लिए पैसों के उस बराबर बनना भी पड़ता है, तब पैसे मिलते हैं, नहीं तो फिर वही बात होती है दस बीस हजार रुपए की जॉब है। तो सिंपल सी बात, अब मैंने को मैंने क्लियरली बोला, मैं कहा देख भाई सिंपल सी बात है, तेरा पैकेज कितना होगा सीएस में ये डिसाइड करता तूने ट्रेनिंग कहां से की है। मैं कहा जब हम काम करते थे ना, आर्टिकलशिप हम करते थे, कह रहा सर मतलब ट्रेनिंग के साथ मैं वो कैसे कोचिंग कैसे ले पाऊंगा? मैं कहा फिर तो सीए वाले तो पागल ही हैं, वो तो ढाई साल की ट्रेनिंग करते हैं, घिसाइयां करते हैं, उसके बाद सीए फाइनल का एग्जाम देते हैं और साथ में कोचिंग भी लेते हैं। मैं कहा वो इंसान नहीं है क्या? और फिर तुम कहते हो सर सीए की ज्यादा पैकेज क्यों है, सीएस की कम क्यों है? आप ये भी चेक करो कि आप ट्रेनिंग के साथ क्या कोचिंग ले सकते हो, आप बिना ट्रेनिंग के कोचिंग नहीं ले पा रहे सही ढंग से। तो हमें अपने शरीर को पेन देना पड़ेगा अगर तुम कुछ कमाना चाहते हो, और हमें कंफर्ट जोन की आदत पड़ गई है। और मैं तो कहता हूं इंस्टीट्यूट को बल्कि ऐसा कर देना चाहिए ताकि तुम्हें लगे हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि हमें तो पता है ना, जब चार चार बजे उठ के क्लासेस लेते थे, ट्रेनिंग करते थे, फिर शाम को क्लासेस लेते थे, फिर ट्रेनिंग करते थे, भाई साहब हमारी भुर्जी बन जाती थी। और तब हम तप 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 के बन गए सीए। अभी वो एक्चुअल में क्या सीएस वाले बच्चों के अंदर क्या होता है, आप पहले एग्जाम दे सकते हो, बाद में ट्रेनिंग कर सकते हो, ऐसा होता है ना, यही तो होता है। अब बच्चा पहले एग्जाम देता है, सारे एग्जाम पढ़ता है, फिर बाद में ट्रेनिंग की बात करता है। मेरे को लगता है अगर ट्रेनिंग साथ में मैंडेटरी कर दी जाए कुछ हद तक, बच्चे को सबक, सबक सिखाने आ जाएगा पढ़ते कैसे हैं, क्योंकि जब तक तुम्हारे पीछे डंडा नहीं होता ना, तुम पढ़ते भी नहीं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, क्योंकि डंडा कोई करने वाला है नहीं। अब करने वाला है नहीं तो बच्चा कंफर्ट जोन में है, ट्रेनिंग बाद में कर लूंगा, पहले पढ़ लूंगा, या ट्रेनिंग। अच्छा, बच्चे को एक ग्रुप साथ में ट्रेनिंग के नहीं दिया जा रहा। सीए वाले तीन तीन ग्रुप दे जाते हैं, हमने दो ग्रुप आठ पेपर एक साथ दिए विद ट्रेनिंग। सर कई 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 बार तो ट्रेनिंग से हम रात को दो दो बजे आते थे, सुबह छह बजे फिर भी क्लास में होते थे। मेहनत तो हमसे पूछो। मैंने कहा ना, लोगों ने लोगों ने मुझे उस मुकाम पर देखा कि मैं कितनी टॉप पर हूं, लोगों ने मेरे पाँव के नीचे के छाले नहीं देखे। और लोग आपको तभी सुनना पसंद करते हैं जब सक्सेस, सक्सेसफुल हो जाते हो, फेलियर को कोई सुनना नहीं चाहता। और सक्सेसफुल होने के लिए घिसाई करनी जरूरी है। अगर घिसाई नहीं करोगे तो फिर वही सिंपल सी बात है, वो दस बीस हजार वाला बच्चा कह रहा है वो बात सच्ची है बिल्कुल। तो ये आपको मैं इसलिए कह रहा हूं, जून के लिए थोड़ा सा थोड़ा सा तैयार होके अपना स्टार्टिंग से चल लो अच्छे से बस, ठीक है जी। अब एक बार चलो वापस आओ।
ओ बच्चा कह रहा छोड़ो इन बातों को यार, पहले आए मूंगफली, फुल्ले और रेवड़ी। चलो आओ एक बार पहले इसको लिखो बराबर से जी। अब टोटल इनकम पर एक स्टार बनाओ, टोटल इनकम पर एक स्टार बनाओ। और जो मैं तुम्हें अब लिखवा रहा हूं टोटल कितने स्टेप्स, अठारह। कितने स्टेप लिखवा रहा हूं? अठारह। और ये अठारह स्टेप्स पूरे Income Tax की जान है। आपको जब टैक्स निकालना होगा, इनकम निकालनी होगी, ये स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। लिखो इसमें, हेडिंग डालो ऊपर, how to compute, how to compute total income and final tax liability. मैं भी तुम्हें सिर्फ फॉर्मेट दे रहा हूं, अठारह के अठारह स्टेप हमारे कंप्लीट नहीं हो गए, ये बात ध्यान रखना। इसमें वन बाय वन स्टेप हम कंप्लीट करते रहेंगे। अब इसमें तो एक फॉर्मेट दे रहा हूं किस तरह से इनकम निकलती है, किस तरह से टैक्स निकलता है, ठीक है। लिखो सबसे पहला स्टेप नंबर वन, <coughs> सॉरी, अगर तुम्हें किसी पर्सन की टोटल इनकम निकालनी है तो सबसे पहले क्या करना होता है, लिखो डिटरमाइन दी रेजिडेंशियल स्टेटस। सबसे पहले तुम्हें उस पर्सन का रेजिडेंशियल स्टेटस निकालना होता है कि वो आर है या एनआर है, क्योंकि जब तक तुम यही फाइंड आउट नहीं कर पाओगे तुम किसी की इनकम निकाल नहीं सकते। तो स्टेप नंबर वन क्या निकालना है हमें, रेजिडेंशियल स्टेटस। अब determine the residential status, bracket में लिखो इसके, total income of an assessee is based on residential status, residential status of an assessee. Total income जो होती है वो रेजिडेंशियल स्टेटस पर बेस होती है। आगे लिखो स्टेप नंबर टू, लिखो जी। अब तुमने रेजिडेंशियल स्टेटस निकाल लिया, उसके बाद तुम क्या करोगे, स्टेप नंबर टू में यहां पे लिखो जी क्लासिफिकेशन, Classification of income under different heads. फिर उस इनकम को क्लासीफाई करो अलग-अलग हेड में, उस इनकम को क्लासीफाई करो अलग-अलग हेड में। भाई तुमने इनकम रेजिडेंशियल स्टेटस निकाल लिया, अब तुम्हें टोटल इनकम निकालनी है। अब तुम्हें क्या करना पड़ेगा, हर इनकम को क्लासीफाई करना पड़ेगा, वो किस इनकम किस हेड की है। बात समझ में आ रही है मेरी? तो इसमें अगले लिखो स्टेप नंबर थ्री, स्टेप नंबर थ्री। चलो जी क्लासीफाई कर लिया। अब उसके बाद स्टेप नंबर थ्री में लिखो computation, computation of income under each head. अब हर हेड की तुम इनकम निकालो। क्लासीफाई कर दिया, ये इनकम इसकी है, ये इनकम इसकी है, ये इनकम इसकी है, ये इनकम इसकी है। अब उस हेड में उसकी इनकम निकालो। सर वो कैसे निकलेगी? वो, वो तुम्हें वो हेड बताएगा। भाई हर हेड तुम्हें बताएगा ना कि ऐसे सैलरी कैसे निकलेगी, हाउस प्रॉपर्टी कैसे निकलेगी, उसमें ये माइनस करना पड़ेगा। तो अब तुम्हें क्लासिफिकेशन के बाद तुम्हें इनकम निकालनी है स्टेप नंबर थ्री में। ठीक है जी। अब इसके ब्रैकेट में लिख लो compute income, compute income of each head after, after internal deduction. जो इंटरनल डिडक्शंस मिलती हैं उस हेड में, उसको माइनस करने के बाद तुम उसकी इनकम निकालो। ठीक है। अब बताओ सबसे पहले तुमने क्या फाइंड आउट किया बताओ। सर ये सारे स्टेप याद करने हैं, मैं दोबारा बता रहा हूं, ये तुम्हारे कम से कम सोलह नंबर पक्के करेंगे न्यू सिलेबस वालों के, सोलह नंबर। ये बात ध्यान देना, इसको मजाक मत लेना अभी। सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है, रेजिडेंशियल निकाल लिया, फिर, फिर क्या करोगे, फिर क्लासीफाई करोगे हर इनकम को कि वो किस हेड की है, क्लासीफाई कर दिया। अब क्या करोगे, उस इनकम को कंप्यूट करोगे। अब स्टेप नंबर फोर, इनकम तुमने कंप्यूट कर दी जी, पांचों हेड की इनकम तुमने कंप्यूट कर दी। अब बताओ क्या करोगे, अब उसमें ऐड करोगे क्लबिंग ऑफ इनकम, यही करोगे ना। अब पांचों हेड की इनकम निकल के आ गई, अब उसमें ऐड करोगे स्टेप नंबर फोर, लिखो जी clubbing of income, clubbing of income of spouse हो गया, माइनर बच्चे को अगर कोई इनकम ट्रांसफर की है, ठीक है जी, एटसेट्रा। ये सारी इनकम जो भी तुमने ट्रांसफर की होगी, ये सारी की सारी इनकम तुम ऐड कर दोगे, ये तुम्हारी क्लबिंग ऑफ इनकम हो गया। चलो जी, अब तुमने क्लबिंग ऑफ इनकम कर दी, अब बताओ क्या करोगे जी, अगला पॉइंट क्या है, क्या करोगे अब इसमें से लॉस माइनस करोगे, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। स्टेप नंबर फाइव, सेट ऑफ और carry forward and set off of losses. जो भी लॉस है उसको तुम सेट ऑफ करोगे, अगर लॉस सेट ऑफ नहीं होते फिर उसको अगले साल के लिए कैरी फॉरवर्ड करोगे, फिर कैरी फॉरवर्ड करने के बाद फिर सेट ऑफ करोगे, तो स्टेप नंबर फाइव में तुम ये काम करोगे, ठीक है। चलो जी, अब बताओ सारे बच्चे दोबारा से बताओ, स्टेप नंबर वन में तुमने अभी हम क्या निकालना सीख रहे हैं, हेडिंग बोलो, हेडिंग क्या निकालना सीख रहे हैं, टोटल इनकम और फाइनल टैक्स लायबिलिटी। अभी हम बात कर रहे हैं टोटल इनकम कैसे निकलती है। तो टोटल इनकम के लिए सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ता है, रेजिडेंशियल स्टेटस। फिर इनकम को क्या करना होता है, क्लासीफाई। फिर क्लासीफाई करने के बाद क्या करना होता है, कंप्यूट कर ली। फिर हमें क्या जोड़ना है, क्लबिंग, माइनस क्या करना है, लॉस कर दी। अब क्या आएगा, अब आएगी ग्रोस टोटल इनकम, अब आएगी ग्रोस टोटल इनकम। तो लिखो step number six, computation of gross total income, computation of gross total income, ठीक है जी, computation of gross total income. लो जी, अब कंप्यूट हो गई। अब बताओ, अब माइनस क्या करना है, डिडक्शन। तो step number seven, step number seven, deduction from gross total income. अब इसके ब्रैकेट में लिखना डिडक्शन कौन सी, लिखो डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स है, सेक्शन एट्टी सी टू एट्टी यू वाली आती है इसमें, and deduction under section ten double A, ये जरूर ध्यान देना। ओल्ड सिलेबस के अंदर ये काम का नहीं था इतना टेन डबल ए, क्योंकि ओल्ड सिलेबस में बड़े बड़े क्वेश्चन नहीं बनते थे, उनके एग्जाम में टेन डबल ए का अलग से क्वेश्चन बनता था, बट न्यू सिलेबस में टेन डबल ए अब काम क्या है, क्योंकि हमारे पेपर में बड़े बड़े क्वेश्चन बने हैं टोटल इनकम वाले, ठीक है ना। तो टोटल इनकम की सही कैलकुलेशन जो है माइनस करेंगे डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स से और deduction under section ten double A, इसको माइनस कर दिया हमने। अच्छा माइनस कर दिया। अब स्टेप नंबर एट में क्या निकल के आ गया, स्टेप नंबर एट में क्या आ गया, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम। अब हम कंप्यूट करेंगे total income. Step number eight, computation of total income, computation of total income, ठीक है जी। अब यहां पे हो गया। अच्छा अब क्या करना है, हमारी टोटल इनकम निकल के आ गई, हमारी टोटल इनकम निकल के आ गई। अब इस इनकम पे हमें क्या लगाना है, आवाज नहीं आ रही, क्या लगाना है? अच्छा अब मेरे को बताओगे जो मेरी टोटल इनकम निकल के आई, तो इसके बाद एक और स्टेप भी है। अब गवर्नमेंट कहती है बता तेरी टोटल इनकम कितनी है। मैं कहा मतलब? कह रहे बता तो सही। मैं कहा मेरी टोटल इनकम है नौ लाख पचपन हजार पांच सौ छप्पन रुपए। मैंने कहा मेरी है nine lakh fifty five thousand five fifty six. कह रहे ठीक है। कह रहे अब जो तेरी टोटल इनकम आ रही है, अगर इस टोटल इनकम के लास्ट में जीरो होता ना तो हम कहते टैक्स निकाल दे, बट अगर तेरी टोटल इनकम फ्रैक्शन में है इसको पहले राउंड ऑफ करना पड़ेगा। मैं दोबारा बोलूंगा, टोटल इनकम निकाली, यहां पे निकल गई टोटल इनकम, ये बता कितनी है। अगर तेरी इनकम जो तूने निकाली है उसके लास्ट में जीरो है, जैसे पांच लाख पैंतालीस हजार पांच सौ पचास रुपए, मान लो फोर लाख नाइनटी थाउजेंड, ये राउंड ऑफ है तो बस इस पर टैक्स निकाल दे। बट अगर लास्ट डिजिट वन से लेके नाइन तक है, पहले राउंड ऑफ कर। सर कैसे राउंड ऑफ करना है हमें? तो गवर्नमेंट कहती है राउंड ऑफ करना है रुपीज टेन के मल्टीपल में। रुपीज टेन के मल्टीपल, टेन का मल्टीपल मतलब कि लास्ट डिजिट अगर ये वाली तेरी पांच या उससे ऊपर है तो अगले टेन में, और पांच से कम है तो लास्ट टेन में। अपने आप बोल दो, अब अगर 955 556 है तो 955 560 यहां पे हो जाएगा। ये इनकम पर टैक्स निकालोगे, ये बात ध्यान दो। और अगर यहां पे nine lakh fifty five thousand five fifty five है तो भी 560 आएगा। अगर यहां पे 545 है तो क्या बन जाएगा 540, ये बात ध्यान दो। या 554 है, 554 है तो क्या बन जाएगा 550। तो मतलब लास्ट डिजिट अगर पांच या उससे ऊपर है तो अगले जीरो में जाना है, अगर पांच से कम है तो लास्ट जीरो में जाना है। तो अब लिखो step number nine, rounding off of total income. Step number nine, rounding off of total income. <clears throat> Section number 288 capital A, section number 288 capital A, देखो जी, round off in the multiple of rupee 10। हम राउंड ऑफ करेंगे 10 के मल्टीपल में, हम राउंड ऑफ करेंगे 10 के मल्टीपल में। लिखो it means, it means if last digit 5 और मोर, नेक्स्ट 10, Last digit less than five तो लास्ट टाइम। ये मत समझना ये स्टेप हमारे हो गए हैं, ये मैं सिर्फ स्टेप्स लिखवा रहा हूं, इसको मैं वन बाय वन उठाना है और तब करना स्टार्ट करना है, ठीक है। और जिस दिन हमारे, जिस दिन हमारे, जिस दिन हमारे अट्ठारह स्टेप खत्म हो जाएंगे उस दिन हमारा Income Tax खत्म हो जाएगा, ठीक है जी। तो अब ये लगा सकते हो जितने लेक्चर्स हमारे लगने हैं ना, बस ये अट्ठारह लेक्चर हमारा, ये अट्ठारह स्टेप हमारा फ्लो है, ठीक है। वन बाय वन स्टेप उठाएंगे, उसको करते रहेंगे, ऑटोमेटिकली हमारा Income Tax खत्म होता रहेगा। अब मुझे बताओ जी, स्टेप नंबर नाइन में तुम कहां तक पहुंच गए? राउंडिंग ऑफ टोटल इनकम। अब तुम्हारी टोटल इनकम राउंड ऑफ हो गया गई, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। अब स्टेप नंबर दस से अब तुम्हें क्या लगाने स्टार्ट करने हैं? टैक्स रेट। अब यहां से रेट की स्टार्टिंग होगी। लिखो यहां पे <clears throat> step number nine, sorry step number ten. पहले एक बार ना रुको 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 रुको, हेडिंग तो डाली। अब एक बार लिखो crux of step number one to nine, एक से लेके नौ तक का क्रक्स लिखो पहले। सर एक बार पाँच सौ पैंतालीस वाला एग्जांपल समझा दीजिए। अगर पाँच सौ पैंतालीस है तो पाँच सौ पचास कर देंगे क्योंकि लास्ट में पांच है, और अगर पाँच सौ चौवालीस है तो पाँच सौ चालीस कर देंगे जी, ठीक है जी। इसके एग्जांपल मैं आगे रख के लिखवाऊंगा, मैं दोबारा कह रहा हूं मैं स्टेप्स नहीं करवा रहा, जब मैं इन स्टेप्स पर आऊंगा तो इसके एग्जांपल भी लिखेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको स्टेप्स लिखवा रहा हूं, ठीक है। अब लिखो क्रक्स, अब लिखो पहले यहां तो सबसे पहले लिखो यहां पे determine the residential status, determine the residential status, यहां पे classify the income under five heads, ठीक है। फिर यहां पे salary, house property, capital gain, नहीं salary, house property, PGBP, capital gain, other source. Salary fifteen to seventeen, बाईस से लेके सत्ताईस, अट्ठाईस से लेके forty four DB, forty five to fifty five A, fifty six to fifty nine, ठीक है। अब क्या करोगे? <clears throat> लो जी, अब यहाँ पे करोगे आप कंप्यूट इनकम, ये पांचों हेड को कनेक्ट कर दोगे, compute income under each head 44 DB, DB, compute income under each head after, after the permissible deductions and exemptions under such head. उस हेड में जो भी डिडक्शंस और एग्जम्पशंस हैं उनको माइनस करने के बाद <clears throat> तुम इनकम निकाल लो। 56 टू 59, 56 टू 59। देखो आपको अगर कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा प्लीज आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि हैंडराइटिंग मेरी थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है तो नज़र ना लग जाए मेरे को। पीजीपी के बाद 28 to 44 DB, capital gain 45 to 55 capital A, other source 56 से लेकर 59। फिर मैं नीचे लिखा है compute income under each heads after the permissible deduction and exemptions under such head. Compute income under each head after the permissible deductions and exemptions under such head. मतलब जो भी एग्जम्पशन और डिडक्शन उस हेड में मिलनी है उसके बाद तुम इनकम निकाल दोगे, ठीक है। अब क्या हो गया, अब बताओ अगला स्टेप मैं क्या करूँ, अब बताओ ना, इसको हमने डिटेल में तो पढ़ लिया, अब बताओ यहाँ तक अब मेरी इनकम निकल के आ गया, मैं क्या करूँगा इसमें ऐड कर दूँगा क्लबिंग ऑफ इनकम। लिखो यहाँ पे apply, appलाई clubbing provisions section 60 से लेकर 65 तक, ये सेक्शंस है क्लबिंग के, 60 से लेकर 65 तक ये सेक्शंस है क्लबिंग के। पलक पीजीपी का सेक्शन है 28 से लेकर 44 डीबी। सारे सेक्शन याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑटोमेटिकली आपको याद होते रहेंगे क्लास में, आप उसकी टेंशन मत लो, जितने याद हो रहे हैं उतने अच्छे हैं, बस तुम प्रोविजन पे ध्यान लगाओ, प्रोविजन याद होना जरूरी है, ऐसा ना हो कि सेक्शन के चक्कर में तुम प्रोविजन ही भूल जाओ। अप्लाई क्लबिंग प्रोविजन 60 से, 60 से लेकर 65, उसके बाद यहाँ पे जी set off and carry forward of losses, set off and carry forward of losses, section number 70 से लेकर 79 तक।
ठीक है, उसके बाद जी फिर यहां पे आगे लिखो compute gross total income, GTI आ गई आपकी, है ना, लॉस माइनस कर दिया ना, तो क्या आ गया, ग्रॉस टोटल इनकम आ गई आपकी। फिर अब इसमें से माइनस करनी है आपको less deduction from gross total income, GTI में से माइनस करनी है डिडक्शंस, कौन कौन सी, that is under chapter six A and section ten double A, ये माइनस करनी है, ठीक है जी। उसके बाद फिर अब यहां पे अब आएगी आपकी computation of total income, computation of total income, ये आपने टोटल इनकम निकाल दी। अब इसमें दो केस होंगे, क्या क्या दो केस होंगे, इफ इन राउंड ऑफ और इफ इन फ्रैक्शन। अगर ये राउंड ऑफ में है या फ्रैक्शन में है। अगर राउंड ऑफ में है, जैसे एग्जांपल five lakh forty five thousand, five lakh ninety thousand, five lakh eighty five thousand eight eighty, मान लो ten lakh twelve thousand one twenty etcetera, last में जीरो है, तो अगर ये राउंड ऑफ में है तो यहां से स्टार्ट टैक्स कैलकुलेशन प्रोविजन, यहां से टैक्स कैलकुलेशन वाले प्रोविजन तुम स्टार्ट कर दो, ठीक है जी। अगर तुम्हारा ये राउंड ऑफ है, बट अगर तुम्हारा ये फ्रैक्शन में है तो क्या करोगे, first round off in the multiple of rupee ten under section two eighty eight A, ठीक है।
अब ये तुमने क्या कर दिया, राउंड ऑफ कर दिया, ठीक है जी। अब यहाँ पे लिखो जी राउंड ऑफ इनकम आ गई। अब इसके बाद आप फिर यही लाइन यहाँ पे जोड़ दोगे, start provision of computation of tax liability. ये हमारे टोटल मिला के, अब देखो दो बार लिखवा दिया मैंने आपको, एक बार तो डिटेल में लिखवा दिया, एक बार क्रक्स में लिखवा दिया, और आपको मेरे ख्याल से अब याद हो गया होगा, ठीक है ना। आर मैं पूरे अठारह स्टेप नहीं लिखवा रहा क्योंकि अगले स्टेप में हमें काफी टाइम लगेगा और उसमें मेरे को काफी कुछ समझाना भी है अभी। आप बस आज इनकम की कैलकुलेशन तक ही करके जाएंगे हम, ठीक है जी। और अभी सेक्शन फोर हमारा खत्म नहीं हुआ, सेक्शन फोर के भी हम दूसरे वर्ड पर हैं, टोटल इनकम पर है अभी, बात समझ रहे हो ना। और मैं दोबारा कह रहा हूं, सेक्शन फोर अपने आप में ही पूरा Income Tax एक्ट है और ये अठारह स्टेप्स अपने आप में ही पूरे Income Tax कंप्यूटेशन है, ठीक है ना। तो ये अठारह स्टेप्स इसको मत मानना, ये अठारह स्टेप ही तुम्हें फील करवा दूंगा, तुम कहोगे सर तो वही स्टेप्स हैं पूरे Income Tax में जो हमारे चले हैं। तो वन बाय वन हमें स्टेप कंप्लीट करना है, वैसे वैसे हमारे चैप्टर खत्म होते रहेंगे। मैंने कोई भी स्टेप अभी खत्म नहीं कराया, सिर्फ तुम्हें लिखवाए हैं मैंने स्टेप्स की, ये आपके स्टेप्स होते हैं, ठीक है। अब फटाफट सारे बच्चे बोल दो जी, जो हमने स्टेप्स लिखे हैं वो किस इनकम को निकालने के लिखे हैं, एनर्जी से किस इनकम को निकालने के लिखे हैं, टोटल इनकम। स्टेप नंबर वन में क्या निकालनी है, रेजिडेंशियल स्टेटस। उसके बाद तुम क्या करोगे, इनकम को क्लासीफाई, इनकम को क्लासीफाई कितने हेड्स में, पांच। फिर उस इनकम को तुम क्या करोगे, कंप्यूट। इस इनकम को तुम क्या करोगे, कंप्यूट। अब कंप्यूट जब तुम कर लोगे उसमें फिर क्या जोड़ दोगे, क्लबिंग ऑफ इनकम। क्या जोड़ दोगे, क्लबिंग ऑफ, माइनस में क्या कर दोगे, लॉस। माइनस में क्या कर दोगे, लॉस। क्या निकल के आएगा, ग्रॉस टोटल इनकम। क्या निकल के आएगा, ग्रॉस टोटल। उसमें से माइनस क्या कर दोगे, डिडक्शंस। कौन से वाली, अंडर चैप्टर सिक्स ए और अंडर सेक्शन टेन डबल ए। क्या निकल के आएगी, टोटल इनकम। फिर क्या करोगे उसको, राउंड ऑफ, किसके मल्टीपल में, और टेन के मल्टीपल मतलब अगर लास्ट डिजिट पांच या उससे ज्यादा है तो नेक्स्ट टेन में, अगर पांच से कम है तो लास्ट टेन में, इस तरह से निकालोगे जी। अब मैं आप में से बस तीन बच्चे खड़े करूंगा, एक इस कैटेगरी, इसमें, इसमें, और तीन बच्चे मुझे बताएं, देन क्लास हम ओवर करते हैं। बताओ जी, इस लाइन को रिप्रेजेंट कौन करेगा? ये जो लाइन बैठी है इस लाइन में कौन सा ऐसा बच्चा है जो इस पूरी लाइन को रिप्रेजेंट करेगा कि सर मैं बताना चाहता हूं लास्ट तक टोटल जो हमने स्टेप्स किए हैं। ऑलमोस्ट सारे बच्चे मुझे दिख रहे हैं, नालायक। दो बार लिख लिया, तीन बार रिवीजन कर ली, उसके बावजूद बच्चे में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि मैं बता पाऊंगा नहीं बता पाऊंगा। अरे कॉन्फिडेंस तो लेके आओ, मैं कह रहा हूं गलत बताओ बट ये तो बोलो हाँ सर बता सकते हैं हम। तुम्हें आगे आके सीएस बने मत कुछ करना भी है नहीं करना। एक और दो बच्चे हैं, इस लाइन से कौन रिप्रेजेंट करना चाहता है जी? इस लाइन में है चार पांच बच्चे। इस लाइन में कौन रिप्रेजेंट करेगा? इस लाइन में भी है। ये लाइन पूरी नालायकों की है भाई साहब।
चलो अब मैं जिन्होंने हैंड रेज नहीं किया उनमें से बुलाऊंगा किसी को। अरे कहाँ फंस गए, एक बार सर जय बस जय हिंद बोलने निकले यहाँ से बाहर हम, ये कोई बात थोड़ा हुई थी हमारी। चलो जी अब आ जाओ आप जी। हाँ जी, क्या नाम है आपका? परीशा। परीशा आ जाओ, आगे आ जाओ। अरे फटाफट से फटाफट, शाबाश शाबाश। एक बार परीशा के लिए तालियां बजती हैं जी। यहाँ आना ही बहुत बड़ी बात है, बताना ना बताना बात की बात है जी। परीशा आप, और आराम से आराम से, नहीं नहीं कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ पे आ जाओ, इधर आ जाओ। देखो लाइव वाले बच्चे भी आपको देख सकते हैं ना। ये देखो ये परीशा गोयल है जी, हमारी क्लास के स्टूडेंट हैं। ये आप सबको भी बताएंगी कि हमें टोटल इनकम निकालनी कैसे है, ठीक है जी। जी परीशा ऐसे बता दो, कोई बात नहीं, आप कर ले।
टोटल इनकम निकालने के लिए फर्स्ट स्टेप होगा क्लासीफाई रेजिडेंशियल स्टेटस। दूसरा स्टेप होगा आपको क्लासीफाई करना होगा डिफरेंट फाइव हेड्स में। तीसरा स्टेप होगा आपको कंप्यूट करना होगा income total heads five heads में। फिर फोर्थ स्टेप होगा आपको इनकम को क्लबिंग करना होगा। फिर फिफ्थ होगा आपको लॉसेस को डिडक्ट करना होगा। फिर ग्रॉस टोटल इनकम आ जाएगी। उसके बाद आपको डिडक्ट करनी होंगी deduction under chapter six A and section ten double A, और इसके बाद आपको टोटल इनकम आ जाएगी। उसके आपको राउंड ऑफ करना होगा टेन के मल्टीपल में। तो लास्ट लास्ट टेन और ज़्यादा है तो नेक्स्ट टेन।
बहुत बढ़िया, वेरी गुड। एक बार बहुत जोरदार तालियां बजती हैं परीक्षा की, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखो ऐसे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा आपका, ठीक है ना। एक बार थोड़ा सा अजीब लगेगा, नेक्स्ट टाइम खुद कहोगे सर मैं बताऊंगी जी। हाँ जी, इस रो में कौन आना चाहेगा जी? ओके, तो इस रो में हम बुलाएंगे, हम बुलाएंगे, हम बुलाएंगे, हम बुलाएंगे। कईयों ने अपने सिर ही नीचे कर लिया कि मैं दिख तो नहीं रही। हाँ जी, तो इस रो में लास्ट से बुलाते हैं, लास्ट से आप आ जाओ जी। आशीर्वाद, अरे आ जाओ, अरे आ तो जाओ दो मिनट। नहीं नहीं, नेक्स्ट क्लास नहीं होती, नेक्स्ट क्लास का तो मेरे को अगले सेकंड का भरोसा नहीं है अपना। मैं नेक्स्ट क्लास में कैसे रहूं? फटाफट से आ रहा हूं, जल्दी आओ, जल्दी, शाबाश। एक बार आशीर्वाद के लिए तालियां बजती हैं जी। क्या बात है, बहुत बढ़िया। प्रखर कह रहा है हे परीक्षा कैसे हो, जैसे तुम नहीं हो वैसी है, नालायक इधर आओ, नालायक। परीक्षा कैसे हो, बिना बात के कई बच्चे कैसी हो, जैसे तुम नहीं हो वैसी है वो, इधर आओ, जल्दी आओ। बच्चा रट के आ रहा है, करे एक मिनट रुको। अरे और आशीर्वाद क्या हाल चाल है?
सर बढ़िया है।
बढ़िया है, लाइफ बढ़िया चल रही है, घर में सब बढ़िया। हम जीएसटी कर रहे हैं, Income Tax कर रहे हैं, दोनों कर रहे हैं। ओके, तो बच्चे को ये लग रहा है फटाफट पूछ लो, मैं रट के आया हूँ और मैं इसको बुलवाना चाह रहा हूँ। भूल गए, लाइक काम ही हो गया इसका तो। चलो कोई बात नहीं, जितना भी याद है जी। अब हमने अभी क्या निकालना सीखा है?
टोटल इनकम
हाँ टोटल इनकम। नहीं आपने हेल्प नहीं करनी, देखो ठीक है, क्या निकालना सीखा है? टोटल इनकम जी। अब बताओ कैसे।
पहले तो डिटरमाइन करेंगे रेसिडेंशियल स्टेटस, के बाद फिर यही होता है सबको देख,
ठीक है, इनको मत देखो, ये सब नालायक नालायक है ये, इनको मत देखो ना, कोई है भी आप ये मानो ही मत।
फिर कंप्यूट करेंगे फाइव हेड्स ऑफ इनकम के बाद
कंप्यूट करेंगे पहले, क्लासीफाई करेंगे,
हाँ क्लासीफाई करेंगे, उसके बाद उसको कंप्यूट करेंगे, उसके बाद फिर उसके बाद फिर क्या था, क्लबिंग करेंगे।
करेंगे
क्लबिंग करने के बाद ग्रॉस टोटल इनकम निकलेगा।
लॉस नहीं माइनस करने,
अच्छा हाँ, लॉस माइनस करेंगे, उसके बाद gross total gross total income के बाद फिर डिडक्शन करेंगे
डिडक्शन किस सेक्शन
section under chapter six A section ten double A. फिर उसके बाद फिर
माइनस कर दूंगा, कम टोटल इनकम, क्या करेंगे उसको राउंड ऑफ करेंगे, किसके मल्टीपल में,
टोटल इनकम के बाद फिर राउंड ऑफ करेंगे अगर टेन के मल्टीपल में, फाइव से तो नेक्स्ट टेन पहले होगा तो लास्ट टेन।
अगर ये उसके ऊपर है तो बहुत बढ़िया, वेरी गुड, एक बार आशीर्वाद की तालियां बजती हैं। चलो जी ओके, तो अब लास्ट रो में से कौन अपनी लाइन को रिप्रेजेंट करना चाहता है जी? एक दो तीन बच्चे हैं, चार। ओके तो हम खड़ा करते हैं जी। क्या नाम आपका? श्रद्धा जी। श्रद्धा के लिए एक बार तालियां बजती हैं जी। श्रद्धा आइए, आपकी लाइन के आपके ऊपर बहुत उम्मीद है, आप उनको रिप्रेजेंट करने के लिए आए हैं, कैसा लग रहा है आपको ये मौका मिला है? बहुत अच्छा लग रहा है जी। आप ये बता दो इन सबको टोटल इनकम हमें कैसे निकालनी है। प्रखर का मैसेज आप मत देखना, वो ये पूछेगा आप कैसी हो, ठीक है जी, वो है नालायक, तो आप बस उनको ये कह देना कि जैसे आप नहीं हो मैं तो वैसे बिल्कुल भी नहीं हूँ, ठीक है जी। चलो जी,
सर पहले हम रेजिडेंशियल स्टेटस चेक करेंगे, देन हम क्लासीफाई करेंगे फाइव हेड्स, देन हम कंप्यूट करेंगे उन फाइव हेड्स में और
मैं कंप्यूट कर ली फाइव हेड्स की इनकम, ठीक।
हाँ।
अब उसमें अगला स्टेप क्या होगा, मान लो पांच हेड की इनकम निकल के आ गई, उसमें कुछ जोड़ना होगा कुछ, हाँ
हाँ देन हम क्लबिंग करते हैं और उसके बाद हम लॉसेस को माइनस करते हैं, देन हमारी ग्रोस टोटल इनकम आ जाती है। देन हम डिडक्शंस करते हैं under chapter six A and ten double A.
बहुत
उसके बाद हमारी टोटल इनकम आ जाती है। Then हम उसमें राउंड ऑफ करते हैं एंड फिर वो कंप्यूट करते हैं।
राउंड ऑफ, अच्छा राउंड ऑफ अगर मान लो लास्ट डिजिट पाँच या उससे ऊपर है तो
अगर फाइव या फाइव से अबव है तो हम नेक्स्ट टेन, लेस देन फाइव है लास्ट टेन में।
एक बार श्रद्धा के लिए जोरदार तालियां बजती हैं जी।
Thank you.
वेरी गुड जी। ये देखो तीन बच्चों ने सही आंसर दिया तो आपको मूंगफलियां मिल रही हैं आज, ठीक है जी। इनका आपको फल मिलेगा, सबको मूंगफलियां, रेवड़ी और क्या है, और क्या है, पॉपकॉर्न आए हैं। ओ my God, चलो जी, तो बहुत बढ़िया जी। सर लड़कियों लड़कों को भी रिप्रेजेंट करवा दीजिए। करवाया था आशीर्वाद को, उसने ना, नाम ही खराब कर दिया है। बताओ, मैंने तो बुलाया था, मैं कहा चलो कुछ तो सही होगा बंदा, वो कह रहा है ना ना मैं नहीं कर सकता कुछ, उसने पहले ही बोल दिया, सरेंडर कर दिया उसने पहले। चलो कोई बात नहीं। तो फाइनली आज हमने टोटल इनकम निकालना सीख लिया। अभी हमारे कितने स्टेप्स हुए हैं? नाइन। कितने और बचे हैं? नाइन, जो सारे के सारे टैक्स निकालने के हैं। तो टोटल इनकम हमारी निकल के आ गई है। अब इस नाइन स्टेप, जो अगले नाइन स्टेप्स है उसमें हम फाइंड आउट करेंगे टैक्स हमें कैसे निकालना है, वो फिर हम नेक्स्ट क्लास में स्टार्टिंग कर देंगे अपनी। और अगले अठारह स्टेप कंप्लीट करने के बाद फिर ये लगा लो यहां से हमारा आगे फिर जर्नी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है जी। तो एक बार बस आपने घर से ये सारा कुछ रिवाइज करके आना है। कल संडे को हम क्लास इस संडे नहीं रख रहे, बट नेक्स्ट संडे से हमारी क्लास होगी, ये बात ध्यान देना। कल आपका छुट्टी है, कल आपका पहला पहला संडे है ना, बट उसके बाद कोई भी संडे आपको ऑफ नहीं होगा। मैं दोबारा बता दूं, हर संडे क्लास आपकी हुआ करेगी। आपको थोड़ा सा मेरा साथ देना पड़ेगा, बिलीव मी, आपको टैक्स से प्यार करवा दूंगा, इतना मेरा आपसे वादा है। आपके खून में टैक्स निकलेगा, इतना मेरा आपसे वादा है, ठीक है जी। चलो तो फिर बाकी मुलाकात हम करते हैं नेक्स्ट क्लास में, मंडे को पटेल नगर जीएसटी के साथ, और लाइव भी जीएसटी के लिए मिलेंगे, और फिर ट्यूसडे को लक्ष्मी नगर में Income Tax के साथ दोबारा से, ठीक है जी। एक बार सारे बच्चे फटाफट से खड़े हो जाओ जी। कल हमारी संडे क्लास नहीं है जी, कल का ऑफ कर रहा हूं, नेक्स्ट संडे से हमारी लगातार क्लास होगी, ठीक है जी। चलो जी, तो फिर बाकी मुलाकात करते हैं अपना नेक्स्ट क्लास में, सेम टाइम सेम जगह। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, thank you so much ji, bye bye, God bless you, take care. And live वाले बच्चों को बाय बाय जी, जय हिंद।